दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं एशिया महाद्वीप के राजनीतिक नक्शे के बारे में बात करूंगा। मैं कोशिश करूंगा कि ये पॉलिटिकल मैप आपको समझाया जा सके। दोस्तों, जब भी राजनीतिक नक्शे की बात आती है तो सबसे पहले जो वर्ड हमारे दिमाग में आना चाहिए वो है अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं, यानी कि इंटरनेशनल बाउंड्रीज। कौन सा देश कौन से देश के पास है और किसके साथ वो कितनी सीमा शेयर कर रहा है, क्योंकि ये चीज़ जो है वो राजनीति के लिए बहुत ज़रूरी हो जाती है। तो आज हम ये कोशिश करेंगे कि हम एशिया के सभी देशों के बारे में जानें, उनको याद करने की कोशिश करें और उनकी सीमाओं को समझें। तो आपको करना कुछ नहीं है कि वीडियो को लास्ट तक फॉलो करना है और आखिर में जाके खाली मैप पर प्रैक्टिस भी करनी है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं। तो देखो, एशिया जो है कुछ इस तरीके से दिखता है। सबसे पहले ये समझ लो कि एशिया कहाँ कहाँ तक फैला हुआ है। ये जो हिस्सा रशिया के पास से कट रहा है, ये यहाँ से एशिया को हम काटना शुरू कर सकते हैं। इस तरफ आपका यूरोप आता है और बीच में आते हैं आपके यूराल पहाड़, यानी कि यूराल पर्वत श्रृंखला आती है जो यूरोप और एशिया को अलग करती है। इधर आपका नीचे आती है जब ये लाइन, तो यहाँ पे आपको अरब कंट्रीज मिलती है, यानी कि अरब देश मिलते हैं। यहाँ पे आते हो तो आपको भारत पाकिस्तान वाला एरिया मिलता है। थोड़ा आगे जाओगे तो आपको चाइना भी मिल जाएगा और फिर नीचे आओगे तो आपको इंडोनेशिया तक पूरा कवर करना पड़ता है। तो ये जो पूरा हिस्सा है ये एशिया कहलाता है, ये पूरा एशिया महाद्वीप है। अब इसके अंदर कई सारे देश हैं। अब देखो, एशिया को पढ़ने का सबसे सही तरीका ये होता है कि आप इसको हिस्सों में तोड़ो, क्योंकि क्षेत्रफल की दृष्टि से ये सबसे बड़ा महाद्वीप है, आपको पता है। तो हिस्सों में तोड़ने से आप इसे ईजीली याद कर पाओगे। तो देखो, सबसे पहले तो दो महत्वपूर्ण डायरेक्शंस हैं, दो महत्वपूर्ण दिशाएं हैं। एक है उत्तर दिशा, एक है दक्षिण दिशा। तो सबसे पहले हम वही तोड़ते हैं। अगर आप उत्तर दिशा की बात करोगे तो ये पूरा हिस्सा जो है उत्तर दिशा में आता है, तो इस जगह को आप उत्तरी एशिया कह सकते हो। थोड़ा नीचे आओगे तो इधर आपको दक्षिण वाला हिस्सा मिलेगा, तो दक्षिण एशिया में ये सारा हिस्सा आता है जहाँ पे इंडिया, पाकिस्तान, ये सारे देश आते हैं। तो सबसे पहले तो यही काम करना है कि दो हिस्से तो ये बट गए। अब आता है आपका ईस्ट में, तो ईस्ट एशिया में आपका ये सारा पूरा कंट्रीज़ आती हैं, चाइना वगैरह ये सारी कंट्रीज़ आती हैं, इधर जापान वगैरह ये सब हैं। तो ये सब कुछ ईस्ट में आ गया। यहाँ ईस्ट और साउथ के नीचे की तरफ देखोगे तो ये साउथ ईस्ट बनता है, तो ये पूरा हिस्सा जो है साउथ ईस्ट एशिया कहलाता है। इसके अंदर मेनली थाईलैंड, लाओस जैसी कंट्रीज आती हैं, मलेशिया जैसी, वो भी मैं आपको बताऊंगा कौन-कौन सी आती है। तो इसको आप साउथ ईस्ट एशिया कहते हो। ये जो हिस्सा आपको दिख रहा है जिसके अंदर आपको मेनली कजाकिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान ऐसे देश मिलेंगे जिसके पीछे स्थान लगा हुआ है, ये सेंट्रल एशिया कहलाता है, ठीक है, मध्य एशिया जिसको आप कहते हो। और यहाँ नीचे की तरफ साउथ और वेस्ट के बीच का, इसको पूरी तरह वेस्ट नहीं कहेंगे, साउथ और वेस्ट कहेंगे, तो यहाँ पे साउथ वेस्ट एशिया आता है। मैं आपको बता दूं कि एशिया की सबसे ज़्यादा कंट्रीज इसी हिस्से के अंदर है, साउथ वेस्ट के अंदर है। अभी मैं आपको गिनवाऊंगा एक एक करके, अच्छी तरह याद हो जाएगा आपको, ठीक है। तो इसका मतलब ये छः हिस्से हैं जिसके अंदर आप एशिया को बांट सकते हो। अब सबसे कम देश जिस हिस्से में है वहां से हम शुरू करेंगे और सबसे ज़्यादा देश जिस हिस्से के अंदर है वहां जाके ख़त्म करेंगे, तो हमको ईजीली याद हो जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है पार्ट्स में बांटने में? कोई नहीं होनी चाहिए, बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले बात करते हैं उत्तरी एशिया की, यानी कि नॉर्थ एशिया की।
नॉर्थ एशिया के अंदर एक पूरी कंट्री आती है जिसको आप कहते हो रशिया। इसको तो याद करने में कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि ये एक अकेली कंट्री है जो World map पे सबसे अलग ही दिखती है, क्योंकि इसके पास बहुत एरिया है, बहुत ज़्यादा एरिया है, ठीक है। तो रशिया हो जाता है। फिर हम उतरते हैं ईस्ट की तरफ। पहले हम ईस्ट की तरफ आते हैं। ईस्ट में आपको एक बड़ी कंट्री नजर आएगी, चाइना। चाइना भी नोट हो जाता है क्योंकि रशिया के थोड़ा नीचे ही है। लेकिन चाइना और रशिया के बीच में एक कंट्री है जिसको आप कहते हो मंगोलिया। तो दो बड़े देशों के बीच में एक देश आता है जिसको आप मंगोलिया कहते हो, तो इसको याद रखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अच्छा, जापान में इधर की तरफ पूर्वी हिस्से में आपको दो हिस्से नजर आएंगे, टूटे हुए हैं, बीच में लाइन भी नजर आएगी। ऊपर वाला हिस्सा थोड़ा नॉर्थ की तरफ है, यानी कि उत्तर की तरफ है, और नीचे वाला हिस्सा साउथ की तरफ है। तो इसका मतलब ऊपर वाला हो जाता है नॉर्थ कोरिया और नीचे वाला हो जाता है साउथ कोरिया। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और इसी के बगल में आता है आपका जापान। यहाँ पे जापान सी भी है, मतलब जापान का समुंदर भी माना जाता है इसको। तो समुंदर के पास यहाँ पे आपको जापान नजर आएगा। और एक छोटा सा देश और है यहाँ पर आपको दिखेगा, वो है ताइवान। हालांकि ताइवान के ऊपर चाइना अपना क्लेम करता है, इसलिए आपको रिपब्लिक ऑफ चाइना भी नजर आता है इसके ऊपर लिखा हुआ, तो ये ताइवान हो जाता है। ये सारा हिस्सा आपका पूर्वी एशिया हो जाता है, तो आप याद रख सकते हो। ऊपर हो गया नॉर्थ, इधर हो गया ईस्ट, ठीक है। इसके बाद आता है आपका साउथ ईस्ट एशिया, मतलब जैसे हमारा ईस्ट एशिया हो गया, अब हम साउथ ईस्ट एशिया की तरफ चलते हैं। साउथ ईस्ट एशिया में एक कंट्री है जो हमारा पड़ोसी है, वो है म्यांमार। म्यांमार तो याद रह जाएगा आपको। इसके बगल में आपको दिखेगा थाईलैंड, कुछ इस शेप के अंदर है। उस थाईलैंड के जस्ट बगल में है लाओस, और यहाँ पे है आपका कंबोडिया। देखो म्यांमार तो पड़ोसी है तो वो तो याद रह जाएगा। थाईलैंड और लाओस बिल्कुल एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और यहाँ पे है आपका कंबोडिया जो कि बिल्कुल बीच में आपको अलग से नजर आता है, तो इसे याद करने में दिक्कत नहीं होगी। थोड़ा इधर आके देखोगे तो आपको वियतनाम भी नजर आएगा। वियतनाम में बहुत सा इलेक्ट्रॉनिक आइटम बनता है, आपको मालूम है, ठीक है। इधर आपको मलेशिया मिलेगा दो हिस्सों के अंदर, एक ये मलेशिया, एक ये मलेशिया। इस वाले मलेशिया के पास है एक देश सिंगापुर। सिंगापुर बहुत छोटा सा है, इसके ऊपर भी चाइना का हिसाब किताब बैठा हुआ है, आपको मालूम है, ठीक है। और इधर की तरफ आपको एक छोटा सा देश मिलेगा जो कि है ब्रूने। ये जो पूरा हिस्सा आपको दिख रहा है ये इंडोनेशिया है, और ये जो अलग हिस्सा है वो है आपका फिलीपींस। और इसी में इंडोनेशिया के पास एक छोटी सी कंट्री और है जिसको ईस्ट टिमोर के नाम से जाना जाता है। तो साउथ ईस्ट एशिया के अंदर कौन-कौन सी कंट्रीज हो गई? म्यांमार हो गई, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Malaysia जो कि दो पार्ट्स में आपको नजर आएगा, Singapore, Brunei, Indonesia, East Timor और फिलीपींस। ये वाली जो पार्टी है ये चाइना वाली पार्टी से बिल्कुल अलग है। ये जो चाइना वाली पार्टी मैंने ऊपर आपको बताई थी, China, Mongolia, Taiwan, North Korea, South Korea, Japan, ये अलग पार्टी है। इधर Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Malaysia वाली अलग पार्टी है। तो अलग अलग ही रखना है। देखो सबसे ऊपर नॉर्थ पे रशिया हो गया, नॉर्थ के बाद ईस्ट में आए तो ईस्ट में कौन मिला? ईस्ट में हमें चाइना, मंगोलिया ये सब मिले। फिर साउथ ईस्ट के अंदर आए तो हमें कौन मिला? थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया मिले। अब इसके नीचे साउथ पे आ जाओ, साउथ एशिया। साउथ एशिया को याद रखना सबसे आसान काम है, क्योंकि अगर आप इंडियन हैं तो आप तुरंत पहचान जाओगे। सबसे पहले हमें आप मैप के ऊपर अपना देश ही नजर आता है।
इंडिया, इंडिया नज़र आया तो पाकिस्तान भी आएगा, पाकिस्तान नज़र आया तो आपको बांग्लादेश भी नज़र आएगा, ये सब एक ही थे पहले। इसके अलावा यहाँ पे नेपाल और भूटान नज़र आएगा और यहाँ पे नीचे आपको श्रीलंका नज़र आएगा। इतना आ गया है तो थोड़ा नीचे और आ जाना, यहाँ पे आपको मालदीव्स भी नज़र आ जाएगा। तो साउथ एशिया को याद रखना बहुत आसान है। इंडिया पहचानने को बोलूँ तो पहचान लोगे, पाकिस्तान पहचान लोगे, नेपाल पहचान लोगे, भूटान पहचान लोगे, बांग्लादेश पहचान लोगे, श्रीलंका भी पहचान लोगे और मालदीव्स भी पहचान लोगे। तो इसके बारे में तो मैं श्योर हूँ कि ज़्यादातर लोगों को याद ही होगा। देखो यहाँ पे कन्फ्यूज़न यहाँ पे सिर्फ साउथ ईस्ट एशिया में बच्चों को ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया इस तरीके से एक दूसरे से जुड़े हैं ना, तो ये थोड़ी सी कन्फ्यूज़न वाली बात होती है। तो इसको स्पेशली भरना है आपको, ठीक है। तो क्या क्या हो गया, सबसे ऊपर नॉर्थ, नॉर्थ के बाद ईस्ट, ईस्ट के बाद साउथ ईस्ट और फिर साउथ। अभी हम कैसे चल रहे हैं, घड़ी की दिशा में चल रहे हैं। घड़ी कैसे चलती है, इस तरीके से चलती है। हम कैसे चल रहे हैं, इसी तरीके से चल रहे हैं। अब ये हो गया, तो अब आप आ जाइए सेंट्रल एशिया में। ये साउथ वेस्ट वाला हिस्सा जो है हम सबसे लास्ट में करेंगे, सबसे पहले मध्य एशिया कर लेते हैं। मध्य एशिया में पाँच कंट्रीज हैं जिन पे स्थान लगा है। स्थान वालों को याद करना बहुत आसान है। देखो यहाँ पे सबसे बड़ा है कजाकिस्तान, कजाकिस्तान के बाद ये वाला हिस्सा है किर्गिस्तान, देखो ये लगा हुआ है इससे। यहाँ पे आपका उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और Tajikistan. Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, सबके पीछे स्थान लगा हुआ है। इजीली आप याद कर सकते हो। यहाँ पे बीच में एक अफगानिस्तान बच जाता है। अफगानिस्तान को आप भारत वाले हिस्से में ही रखो क्योंकि वहाँ पे आपको याद करना ईजी हो जाएगा। इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। इनमें मत जोड़ो, ये पांच अलग ही रखते हैं, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan. यहाँ तक कोई दिक्कत है नहीं होनी चाहिए, बहुत ही सिंपल है, पांच ही देश हैं सेंट्रल के अंदर। इसके बाद आपका बचता है साउथ वेस्ट एशिया, जिसके अंदर सबसे ज़्यादा कंट्रीज़ हैं। देखो याद भी इजीली हो जाएंगी, ज़्यादा हैं लेकिन याद हो जाएंगी। एक ऑर्डर मैं आपको बताता हूँ, इस तरफ चलेंगे हम वेस्ट की तरफ। देखो सबसे पहले ईरान, फिर इराक, फिर एक छोटा सा जॉर्डन और उससे भी छोटा सा Israel. Iran, Iraq, Jordan, Israel, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। इसराइल के अंदर ही है आपका पैलेस्टाइन। इस वक्त इसके ऊपर काफ़ी विवाद चल रहा है, अगर आप न्यूज़ को फॉलो कर रहे हो तो आपको इसके बारे में जानकारी ज़रूर होगी, ठीक है। ये वाला जो हिस्सा है आपका सीरिया है, यहीं पे आपका लेबनान भी है और एक छोटा सा साइप्रस भी है, तो ये चीज़ भी याद रखनी है, सीरिया, लेबनान, साइप्रस, ठीक है। थोड़ा नीचे की तरफ आओगे तो आपको सऊदी अरेबिया मिलेगा। सऊदी अरेबिया तो बहुत फेमस है, आपको पता है। सऊदी अरेबिया के अलावा यमन है, ओमान है, यूएई है, आपको पता है इमारात जिसको आप कहते हो, तो यूएई।
इधर आपका कतर है, काफ़ी अमीर देश है, बहरीन है, इधर आप थोड़ा ऊपर आओगे तो आपको कुवैत भी मिल जाएगा, कुवैत मिल गया। इधर आपके तीन देश और आते हैं, जॉर्जिया, अर्मेनिया, अजरबैजान, ठीक है। ये जो छोटा सा हिस्सा आपको कटा हुआ दिख रहा है ना, ये इजिप्ट का हिस्सा है। और आखिर में ये थोड़ा सा जो टर्की है, ये भी एशिया का पार्ट है, ये एशिया का भी है और थोड़ा सा यूरोप के अंदर भी है। तो पूछा जाता है कि कौन से वो देश हैं जो एशिया में भी आते हैं, यूरोप में भी आते हैं, तो टर्की का नाम सबसे पहले आता है और इजिप्ट का नाम भी आता है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। तो ये सारे देश जो हैं वो आपके अरब कंट्रीज़ हो जाती हैं, अरब देश हो जाते हैं। देखो ये ऑर्डर मत भूलना, ईरान, इराक, जॉर्डन, इजराइल, इसके बाद पैलेस्टाइन, सीरिया, लेबनान, साइप्रस, थोड़ा सा इजिप्ट भी है, ये तो याद रह ही जाएगा, Saudi Arabia, Yemen, Oman, UAE, Qatar, Bahrain, Kuwait. ये मैं मानता हूँ एक अलग ही लिस्ट मानता हूँ उसको मैं, क्योंकि इनमें क्या है, पैसा बहुत है, पैसे पैसे वाले अलग से मान गिन सकते हो आप लोग कि सऊदी अरेबिया हो गया, यमन हो गया, ओमान हो गया, यूएई हो गया और कतर हो गया, बहरीन हो गया, कुवैत हो गया। तो इस तरीके से आप इन्हें याद कर सकते हो। तो ये हो जाता है आपका पूरा एशिया। मुझे उम्मीद है कि मैंने तकरीबन सारे देश कवर कर दिए होंगे। सबसे कम देश कौन से हिस्से के अंदर है? नॉर्थ वाले के अंदर है। सबसे ज़्यादा कौन से में है? साउथ वेस्ट एशिया के अंदर है। अब इसके बाद आपका काम ये है कि आप तीन नक्शे खरीद के लाएंगे World map के, पॉलिटिकल मैप के। एक जो है वो आपको थोड़ा देख देख के भरना है, दूसरा है वो बिना देखे भरना है और तीसरा भी बिना देखे भरना है। वो इसलिए क्योंकि पहले वाले के अंदर आपको आइडिया लगेगा, उसके बाद दूसरी बार में प्रैक्टिस होगी और तीसरी बार में आप कंठस्थ हो जाएंगे। देखिए मेरा एक दोस्त था स्कूल के अंदर, उसने मुझे एक आइडिया बताया था चीज़ों को याद करने का। वो ये कहता था कि आप भी आपको कोई चीज़ याद करनी है तो अभी आप उसे कीजिए, एक घंटे के बाद कीजिए, चौबीस घंटे के बाद कीजिए, फिर एक हफ्ते के बाद कीजिए, आप उसे कभी नहीं भूलेंगे। मैंने वो आइडिया अपनाया और उसने मेरे लिए वर्क भी किया। तो आपको भी यही करना है कि कोशिश कीजिए कि आप लगातार बार बार एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर इसकी प्रैक्टिस करते रहें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको नक्शे की मदद से नॉर्थ अमेरिका यानी कि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप समझाऊंगा। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि उत्तरी अमेरिका में कौन-कौन से देश हैं, उनकी राजधानियां क्या-क्या हैं और उनकी विशेषताएं क्या-क्या हैं। जैसा कि आपको पता है कि हम एशिया महाद्वीप को पढ़ चुके हैं, तो अब बारी है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की। तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपके सामने ये अर्थ रख देता हूँ। अगर मैं अर्थ के बीचों बीच एक लाइन खींच दूं, जिसको आप प्रधान मध्या या फिर प्रधान देशांतर रेखा भी कह सकते हो, तो जो अर्थ है, जो हमारी पृथ्वी है, वो दो हिस्सों में बढ़ जाएगी। एक हिस्सा होगा वेस्ट का और एक हिस्सा होगा ईस्ट का। तो अब नॉर्थ अमेरिका जो है वो आपके वेस्ट वाले हिस्से में है, पश्चिमी हिस्से में है, तो पश्चिमी अर्धगोलार्ध के अंदर आता है उत्तरी अमेरिका।
वहीं अगर एक लाइन में कुछ इस तरीके से खींच दूं तो यहाँ पे भी जो पृथ्वी है वो दो हिस्सों में बट जाएगी। एक हिस्सा होगा नॉर्थ का यानी कि उत्तर का, और एक हिस्सा होगा साउथ का। तो आपका उत्तरी अमेरिका कहाँ होगा? उत्तर की साइड ही होगा। तो जो उत्तरी अमेरिका है उसकी भौगोलिक स्थिति क्या हुई? उत्तर पश्चिमी गोलार्ध। इस बात को ठीक से समझ लो कि इसकी भौगोलिक स्थिति जो है वो उत्तर पश्चिमी गोलार्ध के अंदर आती है। अब अगर इसकी सीमाओं को देखें तो इसके ऊपर वाले हिस्से में आपको आर्कटिक महासागर मिलेगा, पूर्वी हिस्से में अटलांटिक महासागर मिलेगा, पश्चिमी हिस्से में प्रशांत महासागर मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है, और दक्षिणी हिस्से में आपको दक्षिणी अमेरिका मिलेगा। मतलब ये जो आपका उत्तरी अमेरिका है ये तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। ऊपर आर्कटिक महासागर, पूर्व में अटलांटिक महासागर, पश्चिम में प्रशांत महासागर, और दक्षिण में एक महाद्वीप और है जो कि है दक्षिणी अमेरिका। तो भौगोलिक स्थिति अब आपको समझ में आ गई है। तो देखो अब बात करते हैं इसके देशों की। तो देखो उत्तरी अमेरिका में कुल तेईस देश हैं, लेकिन उन तेईस देशों को देखने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे ऊपर आपको एक ग्रीनलैंड नजर आएगा। वैसे तो ये ग्रीनलैंड जो है वो उत्तरी अमेरिका का द्वीप ही कहलाएगा, लेकिन ये ग्रीनलैंड जो है वो डेनमार्क साम्राज्य का हिस्सा है। इस बात को ठीक से समझ लो कि डेनमार्क साम्राज्य का हिस्सा ये रहा है, तो एक बार के लिए इसको हम अलग मान के चलते हैं। और बाकी ये जो आपको बड़ा सा हिस्सा नजर आ रहा है इसको हम मानेंगे नॉर्थ अमेरिका या फिर उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसके देशों की बात की जाए तो इसके अंदर टोटल तेईस देश हैं। तेईस देशों में से तीन बड़े देश मैं आपको बता देता हूँ जिनका नाम आपने अक्सर सुना होगा। सबसे ऊपर आता है आपका कनाडा, कनाडा के बाद आता है आपका United States of America USA जिसको आप कहते हो, और उसके जस्ट नीचे आता है मैक्सिको। अगर कनाडा की बात की जाए तो कनाडा की जो राजधानी है वो ओटावा है और ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है। पहला सबसे बड़ा देश रशिया है और दूसरा सबसे बड़ा देश कनाडा है क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो। मैं आपको बता दूं कि जो कनाडा है वो अपने रॉकी पर्वतों के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाता है। यहाँ पे माउंट क्लाइंबिंग बहुत ज़्यादा होती है, लोग पहाड़ों पे चढ़ते हैं और ज़्यादातर क्लाइंबर्स आपको यहीं मिलेंगे। तो कनाडा हो जाता है। कनाडा के बाद आता है आपका यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब इसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, ये जो है दुनिया की सबसे शक्तिशाली अर्थव्यवस्था है इस वक्त और ये अपनी आधुनिक जीवन शैली के लिए जानी जाती है। मैं आपको बता दूं कि अमेरिका के अंदर स्टेट्स वाला सिस्टम चलता है, आपको पता है फेडरल सिस्टम चलता है, वहाँ स्टेट अपने अपने कानून के हिसाब से चलते हैं और यहाँ पे कई संस्कृतियों के लोग बसते हैं, मतलब कई देशों से लोग आते हैं, तो यहाँ की जो संस्कृति है वो विविध है, बहुत ज़्यादा आप संस्कृति के लोग यहाँ पे रहते हैं। तीसरा जो देश है वो है मैक्सिको और मैक्सिको की राजधानी है मैक्सिको सिटी। मैक्सिको के अंदर दो सभ्यताओं के खंडर पाए जाते हैं, एक तो है माया सभ्यता, बहुत ही फेमस है, और दूसरा है एजटेक सभ्यता। ये दोनों ही सभ्यताएं महत्वपूर्ण हैं, इनसे सवाल बन सकता है। तो इनके खंडर कहाँ पाए जाते हैं? मैक्सिको के अंदर पाए जाते हैं। तो तीन देश हो जाते हैं आपके, कनाडा, यूएसए, मैक्सिको। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
अब इसके बाद ये जो नीचे वाला हिस्सा आपको नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको ज़्यादातर द्वीप नजर आएंगे, छोटे-छोटे द्वीप नजर आएंगे। इनके ऊपर देश बसे हुए हैं जिनके नाम आपको याद करने हैं, जिनकी राजधानी आपको याद करनी है। सबसे पहले आता है ग्वाटेमाला। ग्वाटेमाला की राजधानी है ग्वाटेमाला सिटी और ये मध्य अमेरिका के अंदर स्थित है। मध्य अमेरिका आप देख सकते हो कि ऊपर आपको नॉर्थ अमेरिका दिखेगा, नीचे आपको साउथ अमेरिका दिखेगा, नीचे साउथ अमेरिका वाला है जो कॉन्टिनेंट है, और बीच में आपको ग्वाटेमाला दिखेगा। तो ग्वाटेमाला मध्य अमेरिका का हिस्सा ही हो जाता है। यहाँ पे भी माया सभ्यता के कुछ खंडर पाए जाते हैं और साथ ही बहुत से ज्वालामुखी पाए जाते हैं। तो ग्वाटेमाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद कर सकते हो। ग्वाटेमाला के बाद आता है अल सल्वाडोर। अल सल्वाडोर की राजधानी है सैन सल्वाडोर। ये भी मध्य अमेरिका में स्थित है क्योंकि ये थोड़ा सा पास में ही आप देख सकते हो। यहाँ पे प्राचीन माया सभ्यता के खंडर पाए जाते हैं। देखो, ज़्यादातर माया सभ्यता जो थी वो मैक्सिको से लेके इस हिस्से तक, पनामा के हिस्से तक फैली हुई थी। तो यहाँ पे तकरीबन हर देश के अंदर आपको माया सभ्यता के खंडर ज़रूर मिलेंगे। तो इसको तो आप माया सभ्यता के खंडर से ही याद रख सकते हो कि यहाँ पे कॉमन क्या है, माया सभ्यता के खंडर। तो अल सल्वाडोर हो जाता है। इसके जस्ट पास में आपको मिलता है निकारागुआ। निकारागुआ की जो राजधानी है वो मनागुआ है और यहाँ पे बहुत से ज्वालामुखी, झील और समुद्र तट पाए जाते हैं। जाहिर सी बात है कि ये एक द्वीप हो जाता है। द्वीप तो नहीं कहेंगे क्योंकि ये जुड़ा हुआ है, लेकिन आसपास इसके समुद्र है तो बहुत से समुद्री तट आपको मिल जाएंगे सुंदर सुंदर। तो ये हो जाता है आपका निकारागुआ। निकारागुआ के बाद आता है कोस्टारिका। कोस्टारिका की जो राजधानी है वो सेंट जॉस है और इसको पृथ्वी पर स्वर्ग भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे ढेर सारी जैव विविधता पाई जाती है, बायोडाइवर्सिटी, और इसके अलावा यहाँ पे बहुत से वन्य जीव पाए जाते हैं। तो ये जगह प्रकृति की वजह से बहुत ही खूबसूरत है, इसलिए इसको पृथ्वी पर स्वर्ग कहा गया है। इसके बाद थोड़ा नीचे आपको मिलता है पनामा। पनामा पेपर्स का नाम आपने सुना होगा, बहुत से लोग अपना काला पैसा यहीं पे छुपाते हैं। पनामा का जो कैपिटल है यानी राजधानी है वो पनामा सिटी है और ये अपनी पनामा नहर के लिए बहुत ही मशहूर है। यहाँ पे एक पनामा नहर बहती है जो कि वर्ल्ड फेमस है, तो उसके लिए बहुत ही मशहूर है, इसको आपको ज़रूर याद रखना है। इसके बाद इस तरफ आप देखोगे तो यहाँ पे दो और देश आपको नजर आएंगे। एक है आपका बेलीज जिसकी राजधानी है बेलमोपान, याद रख लो बेलमोपान। ये भी मध्य अमेरिका का ही हिस्सा है और दुनिया का जो सबसे बड़ा बैरियर रीफ है वो यहीं पे मौजूद है। बैरियर रीफ अब मैं आपको बता दूं कि समुद्र के अंदर होता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे सवाल बना है, तो बेलीज को ज़रूर याद रखना। बेलीज के बाद आता है आपका होंडुरास। होंडुरास का नाम आपने सुना होगा। इसकी जो कैपिटल है यानी राजधानी है वो है तेगुसिगाल्पा। थोड़ा नाम अटपटा है, याद हो जाएगा, दो तीन बार कोशिश करोगे तो तेगुसिगाल्पा। इसके बारे में फेमस बात यह है कि जो होंडुरास जो है, होंडुरास शहर, वो माया सभ्यता के सबसे बड़े शहरों में से एक माना जाता है। सबसे बड़े शहरों में से एक माया सभ्यता के। कौन सा शहर? होंडुरास शहर, उसी के नाम से इस पूरे देश का नाम पड़ा है। इसके बाद थोड़ा समुद्र की तरफ चलते हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले मिलेगा बहामास। ये नाम आपने ज़रूर सुना होगा। बहामास जो है वो बहुत से लोग जाते हैं घूमने के लिए। यहाँ की जो राजधानी है वो है नासाउ।
नासाउ। मैं आपको बता दूं कि जो बहामास है वो 700 से भी ज़्यादा छोटे-छोटे द्वीपों का समूह है। ये जो अलग से आपको छोटा सा हिस्सा दिख रहा है ना, यहाँ पे 700 से भी ज़्यादा द्वीप है छोटे-छोटे। यहाँ पे लोग जो है छुट्टियाँ मनाने जाते हैं, जो बहुत ही अमीर लोग होते हैं वो छुट्टियाँ मनाने जाते हैं बहामास। इसके बाद यहाँ पे आपको क्यूबा देश नजर आएगा। क्यूबा देश से आपको साम्यवादी सरकार याद आ गई होगी। यहाँ पे कम्युनिज्म चलता है जैसा कि आपको पता है। यहाँ का जो कैपिटल है वो है हवाना। हवाना याद रख लो, हवाना। ये जो है अपनी संस्कृति, इतिहास, सिगार और रम के लिए बहुत ही फेमस कंट्री है। तो क्यूबा को आपको ज़रूर याद रखना है, काफ़ी ज़रूरी कंट्री हो जाती है। क्यूबा के बाद आता है आपका जमैका। आपने उसैन बोल्ट का नाम ज़रूर सुना होगा। उसैन बोल्ट एक धावक हैं, बहुत ही तेज़ दौड़ते थे, अब तो शायद रिटायर हो गए हैं। उसैन बोल्ट जो हैं वो जमैका से ही आते हैं और वो यहीं को रिप्रेजेंट करते हैं। मैं आपको बता दूं कि ये रेक संगीत और ब्लू माउंटेन कॉफ़ी के लिए बहुत ही मशहूर आइलैंड है। यहाँ पे बहुत सी ऐसी खेती होती है ब्लू माउंटेन कॉफ़ी की। इसके अलावा इसकी जो राजधानी है वो किंगस्टन है, याद रख लो किंगस्टन है। तो ये जमैका को आप उसैन बोल्ट से याद रख सकते हो। इसके थोड़ा दूर आपको एक और आइलैंड नजर आएगा, एक और द्वीप नजर आएगा जहां पे दो देश हैं। एक तो है आपका डोमिनिकन गणराज्य, ध्यान से समझ लो, ये है डोमिनिकन गणराज्य, जहां की जो राजधानी है वो सेंटो डोमिंगो है। सेंटो डोमिंगो ये कैरेबियन का सबसे बड़ा द्वीप माना जाता है। ये अपने गोल्फ कोर्स, समुद्र तट और जीवंत संस्कृति के लिए बहुत ही प्रसिद्ध माना जाता है। तो इसको आप याद रख लो, डोमिनिकन गणराज्य। और उसी से जुड़ा हुआ एक और देश है जिसका नाम है हैती। हैती की जो राजधानी है वो पार्ट ओ प्रिंस है, पार्ट ओ प्रिंस, और ये अपनी समृद्ध संस्कृति के लिए बहुत ही फेमस है। तो डोमिनिकन गणराज्य और हैती बिल्कुल एक साथ ही जुड़े हुए हैं, आप कह सकते हो कि एक ही आइलैंड का हिस्सा है ये। तो काफ़ी बड़ा आइलैंड हो जाता है ये डोमिनिकन गणराज्य, तो इसको आपको ज़रूर याद रखना है। इसके बाद एक द्वीप और है जिसका नाम है प्यूरेटो रिको। प्यूरेटो रिको की जो राजधानी है वो सैन हुएन है, इसको भी याद रख लो, सैन हुएन, इससे क्वेश्चन बन सकता है। अब इसके बाद यहाँ आपको एंटीगुआ और बारबुडा नजर आएगा। एंटीगुआ और बारबुडा ये भी द्वीप हैं। इनकी जो राजधानी है वो है सेंट जॉन और ये अपने गुलाबी रेत वाले तटों के लिए बहुत ही फेमस है। पूछ लिया जाता है कभी-कभी कि गुलाबी रेत वाले तट कौन से हैं, कहाँ पे हैं, तो एंटीगुआ और बारबुडा आप कह सकते हो। इसके बाद आता है डोमिनिका आइलैंड या फिर डोमिनिका द्वीप, जिसकी राजधानी है रोसो। याद रख लो रोसो। ये अपने गर्म झरनों के लिए और वर्षावनों के लिए बहुत ही फेमस है। तो डोमिनिका को भी याद रख लो। याद रखो ये डोमिनिकन गणराज्य नहीं है, ये डोमिनिका है, अलग-अलग नाम से बने हुए हैं। वो डोमिनिकन गणराज्य था हेती के साथ और ये डोमिनिका है। इसके बाद आता है बारबाडोस, जिसकी राजधानी है ब्रिज टाउन। ब्रिज टाउन याद रख लो, ये अपने खूबसूरत तटों के लिए बहुत ही फेमस है, तो बारबाडोस को भी ठीक तरीके से याद रखना। इसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा सेंट लूसिया। सेंट लूसिया की राजधानी कास्ट्री है और ये अपने पिटन पर्वत और गर्म झरनों के लिए बहुत ही फेमस है, तो इसको भी आपको याद रखना है।
इसके बाद आता है आपका ग्रेनेडा। यहाँ पे ग्रेनेडा नज़र आएगा आपको। ग्रेनेडा की राजधानी जो है वो सेंट जॉर्ज है और इसको मसालों के द्वीप के नाम से भी जाना जाता है, मसालों के द्वीप के नाम से, क्योंकि यहाँ पे मसालों की खेती होती है, होती आई है, तो इसलिए इसे मसालों का द्वीप कहा जाता है। इसके बाद सबसे नीचे आपको यहाँ पे त्रिनिदाद और टोबैगो नज़र आएगा। त्रिनिदाद और टोबैगो, इसका नाम भी आपने सुना होगा कभी ना कभी। ये जो है इसकी राजधानी है port of Son, port of Son, इसको याद रख लो। और ये अपने कार्निवल और विविध संस्कृति के लिए बहुत ही फेमस है। तो ये हो जाता है आपका आखिरी कैरेबियन आइलैंड। अब देखिए ये जितने भी नाम मैंने आपको बताए हैं ये तो इम्पोर्टेंट है ही, इसके अलावा यहाँ पे और भी छोटे-मोटे द्वीप ज़रूर होंगे जिनके अलग-अलग नाम होंगे, जैसे कि सेंट विंसेंट है और ग्रेनाडाइंस है, ये भी एक तरीके के द्वीप हैं, ये यहीं पे मौजूद हैं। और भी कई द्वीप होंगे जिनके नाम अलग-अलग हो सकते हैं। तो ऐसे में अगर आप गिनने जाओगे तो आपको बहुत से द्वीप मिल जाएंगे, लेकिन जितने भी मैंने आपको बताए हैं इनसे सवाल ज़रूर बन सकता है, तो इनको आपको ज़रूर याद रखना है। इनकी पूरी लिस्ट आपके सामने कुछ इस तरीके से बनी हुई है, आप आसानी से याद कर सकते हो। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको नक्शे की मदद से दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के बारे में बताऊंगा। जैसा कि आपको पता है कि हम उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को समझ चुके हैं, तो आज बारी है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में कितने देश हैं, क्या है उनकी भौगोलिक विशेषताएं, उनकी राजधानी, ये सारी चीज़ें हम मोटे रूप से समझने की कोशिश करेंगे जिससे कि हमें पूरा कॉन्टिनेंट समझ में आ सके। देखिए अभी हम सारे कॉन्टिनेंट्स की देशों की स्थिति समझने की कोशिश कर रहे हैं जिससे कि आगे चल के हम इसके भूगोल को समझ सकें, जैसे कि कितने यहाँ पे पर्वत श्रृंखलाएं हैं, कितनी नदियाँ हैं, किस हिसाब से यहाँ पे और चेंजेस आते हैं, वो सारी चीज़ें हम समझने की कोशिश करेंगे। तो देखो अगर दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की भौगोलिक स्थिति की बात की जाए तो देखिए अगर मैं बीच में पृथ्वी की एक लाइन खींच दूं तो आपको पता है कि यहाँ पे दो हिस्से हो जाते हैं, एक है वेस्टर्न साइड यानी कि पश्चिमी हिस्सा और एक है पूर्वी हिस्सा। अब दिख रहा है कि ये महाद्वीप कौन से गोलार्ध में आएगा, ये आएगा आपके पश्चिमी गोलार्ध के अंदर। अब ऐसे में अगर मैं एक भूमध्य रेखा और खींच दूं तो यहाँ पे दो हिस्से और बढ़ जाते हैं, एक है उत्तरी हिस्सा और एक है दक्षिणी हिस्सा, और ये महाद्वीप दक्षिणी हिस्से के अंदर आएगा। तो इसका मतलब दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की स्थिति क्या हुई, दक्षिण पश्चिमी। ध्यान से समझ लो, दक्षिण पश्चिमी। जो आपका उत्तरी महाद्वीप है, उत्तरी अमेरिका का महाद्वीप है, वो उत्तर पश्चिमी था, ये दक्षिण पश्चिमी है। बात करें इसकी सीमाओं की तो देखो इसके पश्चिम में प्रशांत महासागर है, इसके पूर्व में अटलांटिक महासागर है और इसके उत्तर में उत्तरी अमेरिका है। तो तीन दिशाएं हो जाती हैं, एक है पश्चिम में प्रशांत महासागर, पूर्व में अटलांटिक महासागर और उत्तर में उत्तरी अमेरिका। हालांकि यहाँ पे उत्तर में आपको कैरेबियन सागर भी नजर आएगा, तो आप इसका भी ध्यान रख सकते हो। तो ये इसकी सीमाएं हो जाती हैं।
अब बात करें इसके अंदर आने वाले देशों की, तो देखो यहाँ पे कुल 12 स्वतंत्र देश हैं, मतलब ऐसे 12 देश जिन्होंने आज़ादी हासिल की है। मैं आपको बता दूं कि यूरोपियन पावर्स ने, मतलब यूरोप की जो शक्तियाँ थी, उन्होंने इस दक्षिण अमेरिका को भी निशाना बनाया था। यहाँ पे भी कॉलोनियाँ बनी थी, लेकिन इन्होंने भी अपने दम पे आज़ादी प्राप्त की और फाइनली ये स्वतंत्र हो गए। तो पूरे दक्षिण अमेरिका के अंदर 12 स्वतंत्र देश हैं और इसके अलावा थोड़े बहुत ऐसे आइलैंड भी हैं जो कि आश्रित हैं। अब एक आश्रित क्षेत्र क्या होता है? देखो, एक आश्रित क्षेत्र वो होता है जहाँ पे अपनी संप्रभुता नहीं होती है, अपनी राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं होती है। अब जैसे स्वतंत्र देश क्या करते हैं, अपनी सरकार खुद बनाते हैं, लेकिन आश्रित क्षेत्रों में ऐसा नहीं होता है। कोई क्षेत्र हो सकता है कि किसी बड़े देश के ऊपर आश्रित हो, तो वो देश ही तय करता है वहाँ पे क्या होगा क्या नहीं होगा। तो ऐसी स्थिति में उसे आश्रित क्षेत्र कहा जाएगा। अब बात करें उन देशों की जो दक्षिणी अमेरिका में आते हैं, तो उसमें है ब्राजील। ब्राजील की राजधानी है ब्रासीलिया और ये दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश है। मैं आपको बता दूं कि जो अमेज़न वर्षावन है, जिसका नाम आपने सुना होगा अमेज़न रेन फॉरेस्ट, उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा ब्राजील के अंदर मौजूद है। जी हाँ, इस बात को याद रख लो कि अमेज़न वर्षावन कहाँ पे है, ब्राजील के अंदर एक बहुत बड़ा हिस्सा है। इसके बाद आता है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना की राजधानी है ब्यूनस आयर्स। याद रख लो ब्यूनस आयर्स। यहाँ पे पेम्पा घास के मैदान और एंडीज पर्वत श्रृंखला मौजूद है। बहुत ही फेमस है पेम्पा घास के मैदान और एंडीज पर्वत श्रृंखला। आगे की वीडियोस में हम इसे अच्छी तरीके से समझेंगे, तो याद रख लो। इसके बाद आता है कोलंबिया। कोलंबिया की राजधानी है बोगोटा और यहाँ पे भी एंडीज पर्वत, कैरेबियन तट और अमेज़न वर्षावन जैसी विविध भौगोलिक विशेषताएं मौजूद हैं। क्या क्या है? एंडीज पर्वत है, कैरेबियन तट है और अमेज़न वर्षावन है। कैरेबियन तट का मतलब ये हो गया कि ये कैरेबियन सागर के आसपास बसा हुआ है, तो यहाँ पे कैरेबियन सागर के तट मिलेंगे आपको, बीचेस मिलेंगे। तो कोलंबिया को भी याद रखना है। कोलंबिया के बाद आता है आपका पेरू। पेरू की जो राजधानी है वो है लीमा। पेरू दो चीज़ों के लिए बहुत फेमस है। एक तो है प्राचीन इंकान सभ्यता, इसका केंद्र यहीं पे मौजूद है, इंकान सभ्यता। और इसके अलावा दूसरी चीज़ है माचू पिचू, इसका नाम आपने सुना होगा, ये सात अजूबों में से एक है माचू पिचू। तो एक बहुत ही ऐतिहासिक स्थल है, इसको भी आपको याद रखना है। इसके बाद आता है आपका चिली। चिली का नाम भी आपने सुना होगा। चिली की जो राजधानी है वो सेंटियागो है। इस पूरे देश की खासियत ये है कि इसके एक तरफ तो प्रशांत महासागर है और दूसरी तरफ एंडीज पर्वत श्रृंखला है जो कि इस तरीके से है। तो आप ये कह सकते हो कि एंडीज पर्वत श्रृंखला और प्रशांत महासागर के बीच एक लंबा पतला सा देश है, उसका नाम है चिली। तो ये पांच देश हो जाते हैं, ब्राजील, अर्जेंटीना, कोलंबिया, पेरू और चिली। ये दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप के पांच महत्वपूर्ण देश हैं। इनको आप सबसे पहले याद रख लो, ब्राजील, अर्जेंटीना, कोलंबिया, पेरू और चिली।
इसके बाद कुछ अन्य देश आते हैं जिनके पास उतनी पावर नहीं है, पर इंपॉर्टेंट है वो। जैसे सबसे पहले आता है वेनेजुएला। वेनेजुएला की करेंसी आप चेक कीजिए गूगल पे जाके, पता चलेगा आपको बहुत ही कमज़ोर करेंसी है। इसकी जो राजधानी है वो कारकास है। यहाँ पे एंजिल जलप्रपात पाया जाता है। एंजिल जलप्रपात जो है दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, अविभाजित जलप्रपात। जलप्रपात का मतलब होता है झरना, मतलब दुनिया का सबसे ऊंचा झरना यहाँ पे मौजूद है जो कि अविभाजित है। अविभाजित मतलब बीच में टूटता नहीं है, सबसे लंबा है। इसके बाद आता है आपका बोलीविया। बोलीविया की जो राजधानी है वो ला पाज है। वैसे तो दो राजधानी है यहाँ पे, ला पाज राजधानी जो है वो संवैधानिक राजधानी है और जो सुक्रे है वो न्यायिक राजधानी है। तो दो राजधानियां हो जाती हैं, ला पाज और सुक्रे, संवैधानिक और न्यायिक। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा नमक का मैदान मौजूद है जिसका नाम है Salar de Uyuni. Salar de Uyuni, इसको याद रख लो। पूछा जा सकता है कि दुनिया का सबसे बड़ा नमक का मैदान कहाँ पे है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में बोलीविया देश के अंदर मौजूद है। इसके बाद बात करते हैं इक्वाडोर के बारे में। इक्वाडोर की जो राजधानी है वो है क्वीटो और ये विज्ञान की दृष्टि से एक बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है। आपने चार्ल्स डार्विन का नाम सुना होगा। चार्ल्स डार्विन ने विकासवाद का सिद्धांत दिया था कि दुनिया जो है एवोल्यूशन से निकली है, आदमी जो है बंदर से निकला है। तो यहाँ पे एक द्वीप समूह है जिसका नाम है गैलापागोस, ठीक से याद कर लो, गैलापागोस द्वीप समूह। यहीं पर चार्ल्स डार्विन ने अपने विकासवाद के सिद्धांत को डेवलप किया था, तैयार किया था। तो ये जगह इंपॉर्टेंट हो जाती है विज्ञान की दृष्टि से, गैलापागोस द्वीप समूह। तो इसको आपको याद रखना है, इक्वाडोर के अंदर है ये। इसके बाद आता है आपका उरुग्वे। उरुग्वे की जो राजधानी है वो मोंटेवीडियो है। मोंटेवीडियो पेम्पा घास के मैदानों के लिए बहुत ही मशहूर देश है ये, इसको भी आपको याद रखना है। इसके बाद आपके तीन देश आते हैं, एक है पैराग्वे, एक है सुरीनाम और एक है गयाना। पैराग्वे की राजधानी जो है वो अनसुनसियोन है, अनसुनसियोन, और ये पराना नदी के किनारे स्थित है ये देश। ज़्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना ही याद रख लो। सूरीनाम की बात की जाए तो इसकी जो राजधानी है वो पैरामारिबो है और ये दक्षिणी अमेरिका का सबसे छोटा देश है, इसको भी आप याद रख लो, सूरीनाम सबसे छोटा देश। और आखिर में आता है गयाना। गयाना की जो राजधानी है वो जॉर्ज टाउन है और ये कैरेबियन तट पर स्थित है। तो इनके बारे में ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक सूरीनाम याद रख लो जो कि सबसे छोटा देश है। बाकी ऊपर के देशों को आपको याद रखना है, जैसे कि ऊपर के पांच मैंने आपको बताया बहुत ही महत्वपूर्ण देश थे, Brazil, Argentina, Colombia, Peru, Chile. उसके बाद थोड़े से और इंपॉर्टेंट देश बताए थे मैंने आपको, लेकिन कम इंपॉर्टेंट है, मतलब इनसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे वेनेजुएला हो गया, बोलीविया, इक्वाडोर, उरुग्वे। इन सभी देशों को आपको स्पेशली याद रखना है। एक चीज़ आप याद रखो कि यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पर्वत श्रृंखला है, एंडीज पर्वत श्रृंखला। अभी आने वाले वक्त में हम उसे ज़रूर पढ़ेंगे, उससे सवाल ज़रूर बनेगा। और इसके अलावा अमेज़न के जो वर्षावन हैं उनको भी हम पढ़ेंगे।
तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को समझने की कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि हम महाद्वीपों की बात कर रहे हैं और हम एशिया की बात कर चुके हैं, उत्तरी अमेरिका की कर चुके हैं, दक्षिणी अमेरिका की कर चुके हैं। तो आज हम ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की बात करने वाले हैं। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में कितने देश हैं, इसके अलावा ये ओशेनिया क्षेत्र क्या है, और साथ ही हम न्यूजीलैंड के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि उससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उससे सवाल बन सकता है। तो ये सारी चीज़ें हम समझेंगे। एक कन्फ्यूज़न होता है बच्चों के अंदर कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप क्या है और ओसेनिया क्षेत्र क्या है, क्या इसको ओसेनिया महाद्वीप कहा जाएगा, कैसे हम इसको याद कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तो देखो, सबसे पहले भौगोलिक स्थिति की बात कर लेते हैं। हमारे सामने ये नक्शा है पृथ्वी का। अगर मैं इसके बीच में से एक प्रधान मध्याय की, प्रधान देशांतर रेखा खींच देता हूं तो यहाँ पे दो हिस्से बढ़ जाते हैं, एक है ईस्ट, एक है वेस्ट, यानी कि एक पूर्व और एक पश्चिम। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की स्थिति कहाँ होगी? की तरफ होगी। वहीं अगर बीच में मैं एक भूमध्य रेखा खींच देता हूं तो यहाँ पे दो हिस्से हो जाते हैं, एक है उत्तर, एक है दक्षिण। और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कौन से हिस्से में आएगा? दक्षिण में। तो इसकी स्थिति क्या हो गई? दक्षिण पूर्वी। ध्यान से समझ लो, दक्षिण पूर्व के अंदर कुछ इस कोने के अंदर है आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। अब सबसे पहले इस नक्शे के अंदर मैं आपको कुछ चीजें बता देता हूं। यहाँ पे आपको मलेशिया नजर आएगा, फिलीपींस नजर आएगा। ये जो मलेशिया और फिलीपींस वाला हिस्सा है ये एक्चुअली एशिया का हिस्सा है, ऑस्ट्रेलिया का हिस्सा नहीं है। सबसे पहले तो इस बात को क्लियर कर लो अपने दिमाग के अंदर कि ये हिस्सा हमें नहीं पढ़ना है, ये एशिया के अंदर जाएगा और जो बाकी हिस्सा है इसको हमें ऑस्ट्रेलिया के अंतर्गत पढ़ना है। तो पहली चीज क्लियर हो गई कि कौन सा हिस्सा ऑस्ट्रेलिया में पढ़ना है और कौन सा एशिया में पढ़ना है। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया देश की और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की। देखिए, ऑस्ट्रेलिया एक देश भी है, आपको पता है, और ऑस्ट्रेलिया एक महाद्वीप भी है। जो ऑस्ट्रेलिया देश की आप बात करोगे तो ये आपको जो बड़ी सी भूमि नजर आ रही है ऑस्ट्रेलिया की, एक तो ये, एक ये नीचे आपको छोटी भूमि नजर आएगी, इसको तस्मेनिया के नाम से जाना जाता है। इन दोनों को आप मिलाओगे ना तो बनता है ऑस्ट्रेलिया देश। फिर से समझ लो, ऑस्ट्रेलिया का जो मेन लैंड है पूरा और नीचे जो तस्मेनिया है छोटा सा, इन दोनों को मिला के एक ऑस्ट्रेलिया देश बनता है। याद रखो, तस्मेनिया कोई अलग से कंट्री नहीं है, ये इसी का पार्ट है, लेकिन चूंकि ये आइलैंड है, मतलब द्वीप है, छोटा द्वीप है, इसलिए अलग से जोड़ के बताया गया है। तो ये ऑस्ट्रेलिया देश हो जाता है। यहां तक बात क्लियर हो जाती है। तो अब ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में क्या-क्या आएगा? देखो, एक तो ये मेनलैंड आएगा, एक तस्मेनिया आएगा, इसके अलावा ये जो हिस्सा आपको दिख रहा है आधा हिस्सा, इसका नाम है पपुआ न्यू गिनी। ध्यान से समझ लो, पपुआ न्यू गिनी। आधा जो हिस्सा ये बचा हुआ है इसका नाम है न्यू गिनी। दो हिस्से हैं, एक है पपुआ न्यू गिनी और एक है न्यू गिनी। तो ऑस्ट्रेलिया का मेनलैंड, तस्मेनिया और पपुआ न्यू गिनी को आप जोड़ोगे, तीन चीजों को आप जोड़ोगे तो बनेगा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। जी हाँ, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सिर्फ इतना ही है। ये ऑस्ट्रेलिया का पूरा लैंड हो जाता है, पूरी भूमि हो जाती है, नीचे तस्मेनिया हो जाता है और पपुआ न्यू गिनी हो जाता है। तीनों को मिलाओगे तो बनता है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। क्लियर है? ऑस्ट्रेलिया देश कौन सा है? ये पूरी भूमि और तस्मेनिया।
ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कौन सा है? ये पूरी भूमि, तस्मेनिया और पपुआ न्यू गिनी। अच्छा, मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ। ये तस्वीर आपने ज़रूर देखी होगी, पिछले कुछ समय में ये वायरल हुई थी, अब से कुछ महीनों पहले, जहाँ पे आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ एक और प्रधानमंत्री नजर आएंगे। ये जो प्रधानमंत्री हैं ये पपुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री हैं। इन्होंने ही इस तरीके से welcome किया था मोदी जी का। तो आप इस पिक्चर से याद रख सकते हो, आपको याद आ गया होगा, ये पपुआ न्यू गिनी के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ऑस्ट्रेलिया देश कौन सा है? ये ऑस्ट्रेलिया और तस्मेनिया। और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया, तस्मेनिया और पपुआ न्यू गिनी। ये चीज़ क्लियर हो जाती है। अब इस तरफ आपको प्रशांत महासागर में बहुत सारे आइलैंड नजर आएंगे, बहुत सारे द्वीप नजर आएंगे, जिसमें से न्यूजीलैंड भी एक है। न्यूजीलैंड अब बहुत इंपॉर्टेंट देश है, आपको पता है। तो अब सवाल उठता है कि क्या ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का हिस्सा नहीं है? तो नहीं है। याद रखो, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का हिस्सा नहीं है। चूंकि ये ओशियन का हिस्सा है, इसीलिए इस पूरे हिस्से को ओशेनिया क्षेत्र का नाम दिया गया है। याद रखो, ओशेनिया कोई महाद्वीप नहीं है, ओशेनिया एक क्षेत्र है। उस क्षेत्र के अंदर ओशियन के बहुत सारे आइलैंड आते हैं, द्वीप आते हैं, उसको आप ओशेनिया क्षेत्र के नाम से जानते हो। तो अगर आपसे कोई ओशेनिया क्षेत्र कहता है और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप कहता है, तो दोनों के बीच का अंतर आपको समझ में सीधे सीधे आ जाएगा कि महाद्वीप कौन सा है ऑस्ट्रेलिया का और ओशेनिया क्षेत्र में ये सारे आते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ओशेनिया क्षेत्र को भी चार हिस्सों के अंदर बांटा गया है, उनके बारे में मैं भी आपको बताऊंगा एक एक करके। पर उससे पहले हम एक बार ऑस्ट्रेलिया की बनावट को अच्छी तरह समझ लेते हैं। देखिए, ये ऑस्ट्रेलिया आपके सामने है, ये ऑस्ट्रेलिया देश की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया देश जो है वो कई हिस्सों में बटा हुआ है। ऊपर की तरफ उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, नीचे की तरफ दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे वेस्ट ऑस्ट्रेलिया यानी कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। इधर आप देखोगे तो यहाँ पे क्वींसलैंड नजर आएगा, क्वींसलैंड का नाम आपने सुना होगा। यहाँ नीचे की तरफ आता है आपका न्यू साउथ वेल्स, इसको आप कह सकते हो कि न्यू दक्षिण वेल्स है, ये हिस्सा है। और सबसे नीचे आता है आपका विक्टोरिया। तो पांच कुल मिला के ऑस्ट्रेलिया देश के छह हिस्से हो जाते हैं, उत्तर, पश्चिम, दक्षिण, क्वींसलैंड, यहाँ पे न्यू साउथ वेल्स और नीचे विक्टोरिया। इन सभी हिस्सों के अपने अपने इंपॉर्टेंट शहर हैं, मतलब हर हिस्से में एक इंपॉर्टेंट शहर है जिसका नाम आपने सुना होगा। जैसे कि उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में एक इंपॉर्टेंट शहर है जिसका नाम है डार्विन। डार्विन यहाँ मौजूद है, इसको आपको याद रखना है। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में एक शहर है पर्थ। पर्थ का नाम जरूर सुना होगा, जो लोग क्रिकेट देखते हैं उन्हें पता है कि यहाँ पे बड़े-बड़े क्रिकेट के मैदान हैं। तो पर्थ है वेस्ट ऑस्ट्रेलिया में। ये जो साउथ ऑस्ट्रेलिया यानी कि दक्षिण ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पे है आपका एडिलेड। एडिलेड भी बहुत ही फेमस जगह है, यहाँ पे भी अच्छे-अच्छे मैदान बने हुए हैं। वहीं अगर आप बात करोगे क्वींसलैंड की, तो क्वींसलैंड में एक शहर है जिसका नाम है ब्रिस्बेन। ब्रिस्बेन शहर भी बहुत ही फेमस है। न्यू साउथ वेल्स में आप आओगे तो यहाँ पे आपको एक शहर मिलेगा सिडनी। सिडनी का नाम तो सबने सुना होगा। इसके अलावा यहाँ पे एक और शहर है जिसका नाम है कैनबेरा। अब कैनबेरा जो है वो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, इसको ठीक से याद रख लो, ये कैनबेरा ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। और जब आप विक्टोरिया आओगे तो विक्टोरिया में आपको मिलेगा मेलबर्न। मेलबर्न भी बहुत ही फेमस है। तो डार्विन हो गया, पर्थ हो गया, एडिलेड, ब्रिस्बेन, सिडनी, कैनबेरा और मेलबर्न, ये इंपॉर्टेंट शहर हैं जो अलग-अलग जगह पे बसे हुए हैं, अलग-अलग हिस्सों में बसे हुए हैं। तो ऑस्ट्रेलिया देश आपको इस तरीके से याद रखना है।
यहाँ पे आपको ग्रेट बाइट भी नजर आएगी। ग्रेट बाइट का मतलब होता है जैसे किसी ने ब्रेड पे एक बाइट ले रखी है, काट के खाया है उसको, तो एक ग्रेट बाइट है, एक तरीके से खाड़ी है एक तरीके की। तो इस खाड़ी से सवाल बन सकता है, इसको आपको जरूर याद रखना है। अच्छा, ये जो तस्मेनिया आपको नजर आ रहा है, यहाँ पे भी एक इंपॉर्टेंट शहर है जिसका नाम है होबार्ट शहर। होबार्ट शहर को भी आप याद रख सकते हो। तो ऑस्ट्रेलिया की बनावट आपको समझ में आई कि किन किन हिस्सों में बटा हुआ है और किन किन हिस्सों में शहर है। हालांकि ये पूरा है तो एक ही देश, बटा हुआ है का मतलब ये नहीं है कि पूरी तरह काट के यहाँ लोग रहते हैं, अलग अलग होके रहते हैं। यहाँ पे बात यह है कि अलग अलग हिस्सों में आप याद कर सकते हो इस देश को, तो ये बनावट हो जाती है। अब बात करते हैं पूरे ओशिनिया के बारे में कि इसको कितने हिस्सों में तोड़ा गया है। तो देखो, इसको चार हिस्सों के अंदर तोड़ा गया है। सबसे पहले आता है आपका ऑस्ट्रेलेशिया। ऑस्ट्रेलेशिया, इसका नाम याद रख लो। ऑस्ट्रेलेशिया के अंदर ऑस्ट्रेलिया देश आता है, मतलब ऑस्ट्रेलिया और तस्मेनिया वाला हिस्सा, और न्यूजीलैंड आता है। दोनों को जब आप जोड़ दोगे तो एक हिस्सा बनता है जिसको आप कहते हो ऑस्ट्रेलेशिया। दूसरा जो हिस्सा है उसका नाम है मेलेनेशिया। उसके अंदर चार देश आते हैं। एक है पपुआ न्यू गिनी, एक है सोलोमन आइलैंड, एक है वानुआतु, एक है फिजी और एक है न्यू कैलिडोनिया। अब आप कहोगे तो पांच हो गए, तो देखो न्यू कैलिडोनिया एक आइलैंड है, एक द्वीप है, ये एक देश नहीं है, ये एक देश नहीं है। देश कौन कौन से है? पपुआ न्यू गिनी है, सोलोमन आइलैंड है, वानुआतु और फिजी, चार देश आते हैं इसके अंदर। किसमें? मेलेनेशिया के अंदर। तो दो हिस्से हो जाते हैं ओसेनिया के, पहला तो है ऑस्ट्रेनेशिया और दूसरा है मेलेनेशिया। तीसरा जो हिस्सा आता है उसको कहते हैं माइक्रोनेशिया। माइक्रोनेशिया इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे आइलैंड बहुत सारे हैं और देश भी बहुत सारे हैं। इसमें Palau, Federated States of Micronesia, Nauru, Kiribati और रिपब्लिक ऑफ मार्शल आइलैंड्स, ये जो सारे हिस्से जब आप मिला दोगे ना तो इसका एक हिस्सा बनता है जिसका नाम है माइक्रोनेशिया। इसमें टोटल पांच देश हो जाते हैं, पांच का नाम मैंने आपको बताया। पहला हिस्सा ऑस्ट्रेलेशिया, दूसरा मेलेनेशिया और तीसरा माइक्रोनेशिया, ये माइक्रोनेशिया के हैं। और आखिर में आता है आपका चौथा हिस्सा जिसका नाम है पोलिनेशिया। पोलिनेशिया ओसेनिया का सबसे बड़ा हिस्सा है, जिसमें आता है आपका हवाईयन आइलैंड्स जो सबसे ऊपर है, सबसे नीचे आता है आपका न्यूजीलैंड, इधर की तरफ आता है ईस्टर आइलैंड, यहाँ पे आता है तुवालू, सामाओ, तोंगा। इन सभी को जब आप मिला दोगे तो आपका बनता है पोलिनेशिया। अब आप मुझसे कह सकते हो कि सर ये जो न्यूजीलैंड है ये तो ऑस्ट्रेलेशिया का हिस्सा है, तो फिर इसको मैंने इसका हिस्सा क्यों बना दिया पोलिनेशिया का? तो मैं आपको बता दूं कि ये एक एक्सेप्शन है कि न्यूजीलैंड जो है वो ऑस्ट्रेलेशिया का भी हिस्सा है और आपके पोलिनेशिया का भी हिस्सा है, तो इसको स्पेशली याद रख लो। मैंने कहा था न्यूजीलैंड स्पेशल है काफ़ी, तो इसीलिए ये दोनों का हिस्सा है। तो ये सारे चारों हिस्से जब आप मिला देते हो तब आपका बनता है ओसेनेशिया, पूरा ओसेनेशिया क्षेत्र बनता है। देखो मैं अच्छी तरह समझता हूं कि इसके अंदर आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा। जैसे सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया देश की मैंने बात की, तो ऑस्ट्रेलिया देश में सिर्फ ऑस्ट्रेलिया और तस्मेनिया आता है।
ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के अंदर ऑस्ट्रेलिया, तस्मेनिया और ऊपर ये पपुआ न्यू गिनी भी आता है। फिर ये जो सारे हिस्से हैं इनको मिला के बनता है आपका ओसेनिया, और उस ओसेनिया को भी चार भागों के अंदर बांटा गया है। पहले आता है ऑस्ट्रेनेशिया, फिर मेलेनेशिया, फिर माइक्रोनेशिया और आखिर में पोलिनेशिया। तो अगर आप बार बार इस पॉइंट को देखोगे तो ये चीज़ आपको ज़रूर याद हो जाएगी। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप क्लियर हो गया, ओसेनिया क्लियर हो गया। अब मैं यहाँ पे अलग से एक बार न्यूजीलैंड की बात और करना चाहता हूँ। जी हाँ, न्यूजीलैंड के बारे में अभी और भी चीज़ें बाकी हैं। ये जो आपको न्यूजीलैंड नज़र आ रहा है, इसके बारे में 2017 में भूगोलविदों ने एक चीज़ पता लगाई, साइंटिस्ट ने एक चीज़ पता लगाई कि ये न्यूजीलैंड एक बहुत बड़े कॉन्टिनेंट का हिस्सा है और वो जो कॉन्टिनेंट है वो पूरा का पूरा डूबा हुआ है पानी के अंदर। मतलब चौरानवे प्रतिशत हिस्सा जो है उस कॉन्टिनेंट का, उस महाद्वीप का, वो डूबा हुआ है। जब ये बात पता चली तो इस महाद्वीप को जीलैंडिया का नाम दिया गया था। मतलब कई ऐसे भूगोलविद और साइंटिस्ट थे वो ये कहने लगे थे कि ये जो जीलैंडिया है ये दुनिया का आठवां कॉन्टिनेंट है या फिर आठवां महाद्वीप है। अब तक आपने सुना होगा कि सात महाद्वीप होते हैं, ये आठवां महाद्वीप था। इस हिस्से के अंदर सिर्फ न्यूजीलैंड है जो बाहर रह गया था और ऊपर की तरफ न्यू कैलेडोनिया जो आइलैंड आपको दिख रहा है ये बाहर रह गया था। बाकी जितना भी हिस्सा है वो सब डूबा हुआ है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि इसमें विवाद बहुत ज़्यादा हैं। कई सारे ऐसे साइंटिस्ट हैं, भूगोलविद हैं, वो ये मानते हैं कि ये भी ऑस्ट्रेलिया से टूट के ही अलग हुआ है और कई ये मानते हैं कि ये अपने आप में ही अलग था पहले से, तो इसको अलग महाद्वीप की पहचान ही दी जानी चाहिए। अब ये तो धीरे धीरे करके इसको अगर अपना स्वरूप मिल जाएगा तो ये बन जाएगा महाद्वीप। हालांकि इसका ज़्यादातर हिस्सा पानी के अंदर डूबा हुआ है, तो ये बात काफ़ी विवादास्पद है कि इसको दर्जा मिलेगा कि नहीं मिलेगा महाद्वीप का। फिलहाल ये एक रिसर्च का हिस्सा है। तो यहाँ पे आपको चार चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। एक, ऑस्ट्रेलिया देश क्या है, एक ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप क्या है, एक ओसेनिया क्या है, एक ओसेनिया के हिस्से कितने हैं, और आखिर में आपको न्यूजीलैंड के बारे में भी पता चल जाता है। तो टोटल चार या पांच चीज़ें हो जाती हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। अब आखिर में मैं आपको कुछ एक फैक्ट्स बता देता हूं जिससे डायरेक्टली जीके के सवाल बन सकते हैं। सबसे पहले तो ये समझ लो कि एक मकर रेखा निकलती है, आपको पता है, वो मकर रेखा जो है वो ऑस्ट्रेलिया को दो बराबर हिस्सों के अंदर तोड़ती है। ये मकर रेखा कुछ इस तरीके से जाती है, तो इसको आपको याद रखना है। इसके अलावा जो ऑस्ट्रेलिया देश है वो दुनिया का छठवां सबसे बड़ा देश है, इसको भी आप याद रख लो। ये जो पपुआ न्यू गिनी के बगल में आपको पश्चिमी हिस्सा नजर आ रहा है, इसका नाम है न्यू गिनी, और यहाँ पर इंडोनेशिया की राजनीति चलती है, मतलब ये इंडोनेशिया के लिए राजनीतिक क्षेत्र है। तो ये बिल्कुल अलग है, एक तरीके से जुड़ा हुआ है लेकिन फिर भी अलग ही माना जाएगा, तो इसे भी आपको याद रखना है। और आखिर में जो आपको हवाईयन आइलैंड नज़र आ रहा है, जहाँ पे आपका हवाई भी है, जहाँ पे सुनियो घूमने जाता है हर साल, वहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स का पॉलिटिकल राज चलता है। मतलब ये जो पूरी कंट्री है, ये जो आइलैंड है, ये आता है किसके अंडर? यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर आता है। तो इस चीज़ को भी आपको याद रखना है। तो देखो, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं। अब मैं आपको बता दूं कि इस पूरे क्षेत्र में भूगोल की दृष्टि से पढ़ने के लिए काफ़ी कुछ है जो समय के साथ हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आपको देशों की जो पोजीशन है, जो स्थिति है, उसको ज़रूर याद रखना है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको यूरोप का नक्शा समझाने की कोशिश करूंगा, यानी हम यूरोप महाद्वीप को समझने की कोशिश करेंगे। हम ये देखेंगे कि यूरोप महाद्वीप में कौन-कौन से देश हैं, उनकी राजधानियां क्या-क्या है और उसकी स्थिति क्या है। देखिए, आने वाली जो भूगोल की वीडियोस होने वाली हैं, World geography की वीडियो होने वाली हैं, उसके लिए इसे पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और आपको पता है कि हम एशिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ओसेनिया, ये सब पूरा कर चुके हैं। तो आज बात आती है यूरोप की, यूरोप महाद्वीप की। देखिए, सबसे पहले हम यूरोप महाद्वीप की भौगोलिक स्थिति समझने की कोशिश करें तो ये मैप है आपके सामने। इस मैप में आप एक प्रधान मध्य, एक प्रधान देशांतर रेखा खींच दो तो आपको पता चलेगा कि ज़्यादातर यूरोप का जो हिस्सा है वो कहाँ है, पूर्वी हिस्से के अंदर आता है। मतलब अधिकांश यूरोप महाद्वीप की जो स्थिति है वो पूर्वी हिस्से के अंदर है। लेकिन अगर आप बात करोगे इस छोटे से हिस्से की, ये है यूनाइटेड किंगडम उर्फ यूके, जहां से आपके ब्रिटिशर्स निकल के आते हैं। ये हिस्सा कहाँ आता है, वेस्ट की तरफ आता है। तो इस हिस्से को स्पेशली आप याद रख सकते हो कि ये वेस्ट की तरफ आता है। ऊपर भी आप देखोगे कि थोड़े बहुत हिस्से जो है वो वेस्ट की तरफ जा रहे हैं, लेकिन आप कह सकते हो कि जो अधिकांश यूरोप है वो कहाँ पे है, वो पूर्वी हिस्से के अंदर आता है। वहीं अगर हम भूमध्य रेखा की बात करें तो ये अर्थ को दो हिस्सों में तोड़ देता है, एक है उत्तरी हिस्सा और एक है दक्षिणी हिस्सा। अब आप बताइए कि यूरोप कहाँ है, उत्तरी हिस्से के अंदर है। तो ज़्यादातर हिस्सा जो है वो उत्तरी हिस्से के अंदर आता है। तो इसकी स्थिति क्या हो जाती है, उत्तर पूर्वी, उत्तर पूर्वी स्थिति हो जाती है यूरोप की। अब अगर आप यूरोप के नक्शे को ऊपर से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यूरोप एक प्रायद्वीप है, पेनिनसुला है। प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है, एक ऐसा ज़मीन का टुकड़ा जो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ हो। ये भी पानी से घिरा है। आप उत्तर की तरफ देखोगे तो आर्कटिक महासागर नजर आएगा, पश्चिम की तरफ देखोगे तो अटलांटिक महासागर नजर आएगा और दक्षिण में आपको भूमध्य सागर, जिसको मेडिटेरियन सी के नाम से भी जाना जाता है, वो नजर आएगा। तो ऊपर है आर्कटिक, पश्चिम में है अटलांटिक और दक्षिण में है भूमध्य सागर। मैं आपको बता दूं कि जो भूमध्य सागर है ये अटलांटिक महासागर से ही जुड़ा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो तीन तरफ से ये पानी से घिर जाता है, तो पूरा यूरोप एक प्रायद्वीप हो जाता है। सबसे पहले तो इसको याद रख लो, प्रायद्वीप हो जाता है। तो पूरा यूरोप एक प्रायद्वीप हो जाता है। लेकिन इस बड़े से प्रायद्वीप में छोटे-छोटे प्रायद्वीप भी आपको नजर आएंगे। जैसे कि आप उत्तरी यूरोप की तरफ देखो तो आपको यहाँ पे स्वीडन नजर आएगा, नॉर्वे नजर आएगा। ये भी तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, एक दो तीन, तो ये भी एक प्रायद्वीप हो जाता है। इसको आप स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप कहोगे। ये जो देश आपको ऊपर नजर आ रहे हैं स्वीडन, नॉर्वे, ये स्कैंडिनेवियाई देश हैं, तो इसको स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप कहा जाएगा। वहीं अगर आप थोड़ा नीचे आओगे इस तरफ तो यहाँ पे आपको ब्रिटेन नजर आएगा, जैसा मैंने कहा था यूके, यूनाइटेड किंगडम।
ये ब्रिटेन भी जो है तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, तो इसका मतलब ये भी एक प्रायद्वीप हो जाता है, ब्रिटेन प्रायद्वीप जिसको आप कहोगे। थोड़ा यहाँ आओगे तो यहाँ पे आपको इबेरियन प्रायद्वीप नजर आएगा। इबेरियन प्रायद्वीप में आपको पुर्तगाल और स्पेन नजर आएंगे, ये भी तीन तरफ से पानी से घिरे हुए हैं। थोड़ा सा इधर आओगे तो आपको इटली प्रायद्वीप नजर आएगा। इटली प्रायद्वीप भी तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है। यहाँ पे Italy, San Marino, Vatican City, Monaco, ये सारे देश आते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा। तो ये इटली प्रायद्वीप हो जाता है। इस तरीके से थोड़ा यहाँ आओगे तो यहाँ पे आपको स्लोवेनिया, क्रोएशिया, बेसिना और हर्जेगोविना, ये सारी कंट्रीज नजर आएंगी। तो ये कंट्रीज भी तीन तरफ से पानी से घिरी हुई हैं, तो ये भी एक प्रायद्वीप है, इसको बाल्कन प्रायद्वीप कहा जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं कि पूरे यूरोप को प्रायद्वीपों में तोड़ सकते हैं। उत्तर का प्रायद्वीप अलग हो गया, इसके अलावा इबेरियन प्रायद्वीप अलग हो गया, ब्रिटेन प्रायद्वीप अलग हो गया, इटली प्रायद्वीप, बाल्कन प्रायद्वीप। तो इस तरीके से आपको इजीली याद हो जाएगा। तो सबसे पहले हम स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप की बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्कैंडिनेवियाई देश आते हैं। उत्तरी यूरोप में आपको नजर आएगा। इसमें आपको मेनली स्वीडन, नॉर्वे, ये दो देश नजर आएंगे। इसके अलावा नीचे आपको डेनमार्क नजर आएगा, इधर फिनलैंड नजर आएगा। थोड़ा इधर आओगे तो आपको आइसलैंड नजर आएगा। अब आप ये कहोगे कि आइसलैंड तो अपने आप में एक द्वीप है, इसको आप इसमें क्यों जोड़ रहे हो? सही बात है, नहीं जोड़ना है। मुख्यतः अगर देखा जाए तो स्वीडन और नॉर्वे दो ही देश हैं जो इस प्रायद्वीप में आते हैं, लेकिन चूंकि ये साथ-साथ में है, पास-पास में है, इसीलिए हम इसे इस लिस्ट के अंदर जोड़ सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड, ये पांचों देश जो हैं ये स्कैंडिनेवियाई देश हैं। अब आप मुझसे पूछ सकते हो कि ये स्कैंडिनेवियाई देश क्या होते हैं। तो देखो, स्कैंडिनेवियाई देश वो देश हैं जहाँ का इतिहास और संस्कृति काफ़ी ज़्यादा मिलती जुलती है। जैसे कि यहाँ पे समान भाषाएं बोली जाती है, स्वीडिश हो गई, नॉर्वेजियन हो गई, डेनिश हो गई, ये बेसिकली मिलती जुलती भाषाएं हैं और इनकी सामाजिक संरचनाएं और जीवन शैली भी एक जैसी। तो कुल मिला के ये देश एक जैसे हैं और उत्तरी यूरोप में आते हैं, इसलिए इनको स्कैंडिनेवियाई देश कहा जा सकता है। तो एक लिस्ट में आप रख सकते हो पांच देशों को। पहला है स्वीडन, जिसकी राजधानी है स्टॉकहोम, नॉर्वे जिसकी राजधानी है ओस्लो, फिनलैंड है इसकी राजधानी है हेलसिंकी, डेनमार्क की राजधानी है कोपेनहेगन और आइसलैंड की राजधानी है रिक्जेविक। मैं आपको बता दूं कि आइसलैंड में बहुत से सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं, इसके बारे में हम आगे की वीडियोस में ज़रूर पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल याद रखो कि आइसलैंड के अंदर बहुत से सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको फेरो आइलैंड भी नजर आएगा। ये एक डेनिश हिस्सा है, मतलब डेनमार्क का ही हिस्सा माना जाता है, द्वीप है, अलग से देश नहीं है, तो इसको भी आप याद रख लेना। पांच देश हो जाते हैं, स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड। अब चलते हैं ब्रिटिशर्स की तरफ, यानी कि ब्रिटेन प्रायद्वीप की तरफ। ब्रिटेन प्रायद्वीप में कई सारे देश आते हैं, जैसे कि स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स, उत्तरी आयरलैंड, इन सबको जब आप बनाओगे, मिलाओगे, तब बनता है आपका यूनाइटेड किंगडम। ध्यान से समझ लो, चार देश हैं, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड। मैं आपको बता दूं कि ये चारों देश एक साथ काम करते हैं एक ही सरकार के अंतर्गत, और इन सबको बना के मिलता है यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम की जो राजधानी है वो क्या है? लंदन शहर है, जो कि इंग्लैंड के अंदर हो जाता है। अच्छा, यहाँ पे एक मैं आपको नोट करने वाली बात बता दूं कि ये तो यूनाइटेड किंगडम है। जब आप बात करते हो ग्रेट ब्रिटेन की, तो ग्रेट ब्रिटेन में स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स ये तीन ही देश आते हैं। उत्तरी आयरलैंड ये छोटा सा हिस्सा नहीं आता, तो इसको भी आप याद रख लो। स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स आते हैं आपके ग्रेट ब्रिटेन में, और यूनाइटेड किंगडम में स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड आते हैं। तो ये आपका छठवां देश हो जाता है यूनाइटेड किंगडम। सातवां देश आता है, ये जो बचा हुआ आयरलैंड आपको नजर आ रहा है, इसको कहते हैं Republic of Ireland. Republic of Ireland की जो राजधानी है वो है डबलिन, तो इसे भी आप याद रख लो। तो ये हो जाता है ब्रिटेन प्रायद्वीप। दो प्रायद्वीप पूरे हो जाते हैं, एक स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप और एक है ब्रिटेन प्रायद्वीप। अब चलते हैं हम इबेरियन प्रायद्वीप या फिर आइबेरियन प्रायद्वीप की तरफ। ये जो प्रायद्वीप है आपको यहाँ नजर आएगा। इस प्रायद्वीप में मुख्यतः पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्र पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट हिस्सा है। यहाँ पे मुख्यतः दो देश हैं, एक है पुर्तगाल और एक है स्पेन, और एक छोटा देश भी यहाँ पे आता है जिसका नाम है अंडोरा। पुर्तगाल की जो राजधानी है वो है लिस्बन, स्पेन की राजधानी है वो मैड्रिड, और अंडोरा की राजधानी है अंडोरा ला वेला। तो ये आठ, नौ और दस नंबर पे देश आते हैं, पुर्तगाल, स्पेन और अंडोरा। तो तीन प्रायद्वीपों में दस देश पूरे हो जाते हैं। ऊपर स्कैंडिनेवियाई देश है, उसके बाद ब्रिटेन प्रायद्वीप है और इधर आइबेरियन प्रायद्वीप है। अब हम चलते हैं इटली की तरफ। इटली भी काफ़ी बड़ा है, या आप देख सकते हो इटली काफ़ी बड़ा हो जाता है। इस इटली प्रायद्वीप में इटली, एक सैन मरीनो नाम का छोटा सा देश, वेटिकन सिटी नाम का छोटा सा देश, मैं आपको बता दूं कि वेटिकन सिटी सबसे छोटा देश है दुनिया के अंदर, और एक आता है मोनाको जो कि छोटा सा देश है। ये सारे देश कहाँ आते हैं? इटली प्रायद्वीप के अंदर आते हैं। तो इटली की राजधानी क्या है? रोम। सैन मरीनो की राजधानी क्या है? San Marino city. Vatican City की राजधानी वेटिकन सिटी है ही, और मोनाको की राजधानी मोनाको है ही। तो ये चारों देश आपके इटली प्रायद्वीप के अंदर आते हैं, इसको आपको याद रखना। मैं आपको बता दूं कि इटली से जस्ट ऊपर दो देश और है जिनको आप एक साथ याद रख सकते हो। एक तो है स्विट्जरलैंड, बहुत ही खूबसूरत जगह है, और एक है फ्रांस, ये भी काफ़ी खूबसूरत जगह है। स्विट्जरलैंड की जो राजधानी है वो है बर्न, और फ्रांस की राजधानी जो है वो है आपकी पेरिस। आपको पता होगा जहाँ पे एफिल टावर बना हुआ है। तो ये दो देश और हो जाते हैं, तो टोटल सोलह देश हो जाते हैं। कितने प्रायद्वीप हो गए? स्कैंडिनेवियाई, ब्रिटेन, आइबेरियन और इटली। तो ये पांच प्रायद्वीप में हो जाते हैं चौदह देश, और दो देश इसके ऊपर हैं स्विट्जरलैंड और फ्रांस, इनको आप याद रख सकते हो। अब हम चलते हैं बाल्कन प्रायद्वीप की तरफ, यानी कि यहाँ पे बाल्कन प्रायद्वीप आपको नजर आएगा। इसके अंदर भी तकरीबन आठ देश आते हैं।
एक आता है स्लोवेनिया, यहाँ पे स्लोवेनिया नज़र आएगा। इसके बाद आपको क्रोएशिया नज़र आएगा। इसके पास में आपको बेसिना और हर्जेगोविना नजर आएगा। बहुत लंबे लंबे नाम है लेकिन काफी महत्वपूर्ण है, तो याद रखो बेसिना और हर्जेगोविना। इसके पास में मॉन्टेनेग्रो है, सर्बिया, कोसोवो, नॉर्थ मैसेडोना और अल्बेनिया नजर आएगा। ये सारे देश जो हैं वो बाल्कन प्रायद्वीप के अंदर आते हैं। स्लोवेनिया, क्रोएशिया, बेसिना और Herzegovina, Montenegro, Serbia, Kosovo, North Macedonia और अल्बेनिया। ये जितने भी नाम हैं ये थोड़े से अटपटे हैं, इसलिए बाल्कन कंट्रीज कहा जाता है इनको। इनकी भी जो संस्कृति है वो एक ही जैसी है। यहाँ पे स्लोवेनिया की राजधानी लुब्लियाना है, क्रोएशिया की राजधानी है जाग्रेब, बेसिना और हर्जेगोविना की राजधानी है साराजेवो और मॉन्टेनेग्रो की राजधानी है पॉडगोरिका, सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड, कोसोवो की राजधानी है प्रिस्टीना, नॉर्थ मैसेडोना की राजधानी है स्कोप्जे और अल्बेनिया की राजधानी है तिरान। मुझे पता है कि इस वक्त ये नाम आपको बहुत ही कठिन लग रहे होंगे, लेकिन बाल्कन कंट्रीज़ के जो नाम हैं वो कई बार प्रैक्टिस करने पे ही याद होते हैं। मैं आपसे कहूँगा कि बाल्कन प्रायद्वीप का हिस्सा बार बार देखिएगा इस वीडियो का, क्योंकि इसको लिखने से ही ये नाम याद होंगे, सीधे सीधे नाम नहीं होंगे, तो इनको लिखना ज़रूरी हो जाता है। अब देखिए बाल्कन कंट्रीज़ के पास और भी कुछ कंट्रीज़ हैं जिनको आप बाल्कन का ही हिस्सा मान सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आपको रोमानिया, बुल्गारिया नज़र आएगा, नीचे आपको ग्रीस नज़र आएगा और यहाँ पे टर्की का छोटा सा हिस्सा नज़र आएगा। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो टर्की है वो वैसे तो एशिया का हिस्सा माना जाता है, लेकिन इसका थोड़ा हिस्सा यूरोप के अंदर भी आता है। तो जो टर्की की राजधानी है वो अंकारा है, ग्रीस की राजधानी है वो है एथेंस, बुल्गारिया की राजधानी सोफिया है और रोमानिया की जो राजधानी है वो बुखारेस्ट है। तो आप ऐसा कर सकते हो कि ये जो आठ कंट्री आपने बाल्कन कंट्रीज में लिखी हैं, इसके साथ ही चार भी याद कर सकते हो। टर्की तो वैसे ही रह जाएगा याद, टर्की को एक बार के लिए अलग भी कर दो तो ग्रीस, बुल्गारिया और रोमानिया ज़रूर याद रखना। टर्की को एक बार अलग मान के चलो, क्योंकि टर्की क्या है, एशिया के अंदर भी है और यूरोप के अंदर भी है, तो इसकी एक अलग कैटेगरी बन जाएगी। क्योंकि बहुत से ऐसे देश भी हैं जो एशिया के अंदर भी होते हैं और यूरोप के अंदर भी होते हैं, तो टर्की उन्हीं में से एक है। तो आप इन आठ बाल्कन कंट्रीज़ के साथ ये तीन और जोड़ लो तो टोटल ग्यारह बाल्कन देश हो जाते हैं। ठीक है, इसके बाद आपके मध्य के देश बचते हैं। मध्य के देश बोले तो ये बीच वाला पूरा हिस्सा बचता है। अब मध्य के देश बताने से पहले मैं आपको एक कैटेगरी और बता देता हूँ कि वो देश जो एशिया में भी हैं और यूरोप के अंदर भी हैं। तो जो एशिया और यूरोप दोनों के अंदर पाए जाते हैं वो देश कौन-कौन से हैं? Russia, Armenia, Azerbaijan, Cyprus, Georgia, Kazakhstan और माल्टा। ये वो देश हैं जो आपको एशिया में भी मिलेंगे और यूरोप के अंदर भी मिलेंगे। इन्हीं में आप टर्की को भी जोड़ लो। रशिया की जो राजधानी है वो मॉस्को है। अर्मेनिया की राजधानी चेरेवान है। मैं आपको बता दूं कि जो अर्मेनिया है उसका अधिकांश हिस्सा एशिया के अंदर है, पर थोड़ा सा पश्चिमी भाग जो है वो यूरोप के अंदर पाया जाता है।
इसके अलावा अजरबैजान की राजधानी बाकू है, साइप्रस की राजधानी जो है वो निकोसिया है, जॉर्जिया की राजधानी तिब्लिसी है, कजाकिस्तान की राजधानी जो है वो नूर सुल्तान है और माल्टा उसकी राजधानी वालेटा है। अब आप मुझसे कह सकते हो कि माल्टा को मैंने कैसे कह दिया कि ये यूरोप का हिस्सा है, तो मैं आपको बता दूं कि माल्टा एक द्वीपीय देश है। माल्टा की जो स्थिति है वो असल में भूमध्य सागर के अंदर है, भूमध्य सागर में है तो इसका वैसे तो ये अफ्रीका के ज़्यादा करीब है, लेकिन इस पे जो प्रभाव है वो यूरोप का है, इसलिए माल्टा को अलग से आप याद कर सकते हो। तो ये माल्टा भी यूरोप का हिस्सा ही मान लिया जाएगा एक तरीके से। तो ये वो देश हैं जो एशिया में भी पाए जाते हैं और यूरोप के अंदर भी पाए जाते हैं। मध्य में तकरीबन पंद्रह देश और बचते हैं, जिसमें आता है Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, Poland, Germany, Hungary, Slovakia, check Republic, Austria, Liechtenstein, Luxembourg, Belgium और नीदरलैंड। इनको ठीक से याद कर लो, इसमें से कुछ नाम तो बहुत ही फेमस है, जैसे कि पोलैंड, जर्मनी, हंगरी, स्लोवाकिया, इनके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही फेमस है। आप कह सकते हो कि यही है एक्चुअल यूरोप। अच्छा, एस्टोनिया की राजधानी जो है वो तिल्लीन है, लातविया की राजधानी रीगा है, लिथुआनिया की राजधानी विल्नियस है, बेलारूस की राजधानी मिन्स्क है, यूक्रेन की राजधानी कीव है। कीव का नाम तो अभी बहुत ज़्यादा छाया हुआ है क्योंकि आपको पता है यहाँ पे अभी भी वॉर चल रहा है। इसके अलावा माल्डोवा की राजधानी किशिनो है, पोलैंड की राजधानी वारसो है, जर्मनी की बर्लिन, हंगरी की बुडापेस्ट, स्लोवाकिया की ब्रातिस्लावा, चेक रिपब्लिक की प्राग, ऑस्ट्रिया की वियना, लाइचेंस्टीन जो कि दुनिया का छठा सबसे छोटा देश है जो कि मध्य यूरोप में पाया जाता है, उसकी राजधानी है वादुज, लग्जमबर्ग की लग्जमबर्ग शहर, बेल्जियम की ब्रुसेल्स और नीदरलैंड की एम्स्टर्डम हो जाती है। तो ये वो है मध्य का यूरोप, जिसको आप कह सकते हो मध्य यूरोप, काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। तो इस तरीके से तकरीबन 50 से इक्यावन कंट्रीज हो जाती हैं, 50 से इक्यावन देश हो जाते हैं जो यूरोप का हिस्सा माने जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि इसमें से बहुत से देश अभी भी विवादास्पद हैं, वो इसलिए क्योंकि अभी भी इस पे बहस चल रही है कि इनमें से कौन से देश जो हैं वो यूरोप में आएंगे और कौन से एशिया के अंदर आएंगे। तो फिलहाल आप इन कंट्रीज को याद कर लो और अपनी तरफ से नक्शे को भरने की कोशिश करो। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको अफ्रीका महाद्वीप का नक्शा समझाऊंगा। जी हाँ, it's time for Africa. दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप दुनिया के लिए एक संदूक के जैसा है। संदूक का मतलब समझते हैं जिसमें बहुत से हीरे जवाहरात भरे हुए होते हैं। वैसे ही अफ्रीका की जो धरती है उसमें बहुत से खनिज गड़े हुए हैं। सोना, चांदी, तांबा, लोहा, हीरे, क्या नहीं है वहाँ पे, जो भी आप नाम लो सब कुछ आपको मिलेगा। तरह तरह के की मिट्टियाँ हैं वहाँ पे, बहुत अच्छी भौगोलिक स्थिति है। लेकिन हाल वही है जैसे हमारे झारखंड, बिहार और छत्तीसगढ़ का है। कहने का अर्थ यह है कि इन इलाकों में खनिज बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद यहाँ के लोगों का कोई फ़ायदा नहीं होता। आपको पता है राजनीति जो है सब कुछ खा जाती है। वही हाल अफ्रीका के साथ है।
मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे अफ्रीका का यही हाल है, लेकिन अफ्रीका के कुछ हिस्से हैं, जैसे कि पश्चिमी अफ्रीका का जो हिस्सा है वहाँ पे खनिज होते हुए भी वहाँ के लोग बहुत परेशान हैं। इसी तरीके से कुछ हिस्से बहुत ही अच्छे हैं, जैसे कि आप साउथ अफ्रीका की बात करो तो वहाँ पे बहुत तरक्की भी हुई है। तो मिला जुला सा हिसाब चल रहा है। जैसे भारत में, भारत के कुछ हिस्से बहुत फले फूले हैं तो कुछ हिस्से बहुत पीछे भी रह गए हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आज मैं आपको अफ्रीका के सारे देश बताऊंगा, उनकी स्थिति बताऊंगा और उनकी भौगोलिक विशेषताओं को बताने की कोशिश भी करूंगा। दोस्तों, अफ्रीका महाद्वीप में मुख्य भूमि में तो देश हैं ही, साथ ही द्वीपीय देश भी आपको नजर आएंगे। यहाँ पे एक बड़ा सा द्वीप आपको नजर आएगा, ये भी है, छोटे मोटे द्वीप भी हैं, ये सब देश हैं। इसके अलावा ये मेन भूमि तो है ही है, तो दोनों तरीके के देश हैं यहाँ पे। अगर गिनती की बात की जाए तो पूरे अफ्रीका महाद्वीप में तकरीबन चौवन से लेके छप्पन तक देश हैं। अब आप कहोगे कि मैंने चौवन से छप्पन क्यों कहा? देखिए, आज की अगर आप बात करोगे तो आपको चौवन देश मिलेंगे, लेकिन क्या है कि ये भूमि बहुत बड़ी है और साथ ही लोग भी यहाँ पे बहुत रहते हैं, तो यहाँ पे जो सीमाएं हैं उनका बदलाव होता रहता है, देशों की जो स्थिति है वो थोड़ी बहुत बदलती रहती है। इसलिए आपको चौवन से छप्पन के बीच में एक स्टैंडर्ड नंबर मिल जाता है, चौवन से छप्पन देश है। किसी और महाद्वीप के मुकाबले ये नंबर बहुत ही ज़्यादा है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि सबसे ज़्यादा देश कौन से महाद्वीप में है, तो आप लिखेंगे अफ्रीका महाद्वीप में। अगर अफ्रीका महाद्वीप की भौगोलिक स्थिति के बारे में बात की जाए तो ये एक ऐसा महाद्वीप है जो पूर्वी हिस्से में, पश्चिमी हिस्से में, उत्तरी हिस्से में और दक्षिणी हिस्से में हर जगह आता है। अगर आप एक प्रधान देशांतर रेखा बीचों बीच खींचोगे तो पूर्वी हिस्से में एक बड़ा हिस्सा आपको नजर आएगा अफ्रीका का, वहीं पश्चिमी हिस्से में भी एक बड़ा हिस्सा नजर आएगा। भूमध्य रेखा खींचोगे तो उत्तरी हिस्से में लगभग आधा अफ्रीका आता है और दक्षिणी हिस्से में भी लगभग आधा अफ्रीका आता है। तो आप कह सकते हो कि अफ्रीका इज एवरीवेयर, यानी कि अफ्रीका तकरीबन हर जगह पर है। आकार में ये एक त्रिकोणाकार महाद्वीप है जो अलग से नजर आ जाता है, और अगर आप इसको ठीक से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये एक बड़ा प्रायद्वीप है जो कि हर तरफ से पानी से घिरा हुआ है, मेनली तीन तरफ से। जैसे कि उत्तर की बात करोगे तो उत्तर में भूमध्य सागर दिखेगा, पूर्व में आपको यहाँ पे लाल सागर दिखेगा और हिंद महासागर दिखेगा, पश्चिम में आपको अटलांटिक महासागर दिखेगा। हालांकि अगर आप दक्षिणी हिस्से में भी देखोगे तो यहाँ पे दक्षिणी महासागर भी आपको नजर आएगा। तो आप ये कह सकते हो कि हर जगह से, हर दिशा से जो अफ्रीका है वो पानी से घिरा हुआ है। मैं आपको बता दूं कि अफ्रीका महाद्वीप में कई भौगोलिक विशेषताएं हैं। उदाहरण के लिए पर्वत की अगर बात करें तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी पर्वत श्रृंखला है, एटलस पर्वत श्रृंखला, जिसको अटलास पर्वत श्रृंखला भी कहते हैं, जो कि उत्तर पश्चिम हिस्से में फैली हुई है, इस हिस्से के अंदर फैली हुई है। काफ़ी लंबी पर्वत श्रृंखला है, इंपॉर्टेंट है। वहीं दक्षिणी हिस्से में आप देखोगे तो आपको ड्राकेन्सबर्ग पर्वत श्रृंखला नजर आएगी, जो कि दक्षिणी हिस्से में फैली हुई है, ड्राकेन्सबर्ग पर्वत श्रृंखला। जब हम इसकी पर्वत पढ़ेंगे तो इसको हम ज़रूर पढ़ने वाले हैं।
अगर आप नदियों की बात करोगे तो दुनिया की सबसे बड़ी नदी नील नदी भी इसी महाद्वीप के अंदर बहती है, जो कि इस तरीके से गुजरती है। इसी के साथ कांगो नदी, जो कि अफ्रीका की दूसरी सबसे लंबी नदी है, वो भी यहाँ पे गुजरती है। और यहाँ पे एक बहुत बड़ी झील भी है जिसका नाम है विक्टोरिया झील। ये तीनों के तीनों नाम जो हैं इनसे सवाल बनता है, नील नदी, कांगो नदी और विक्टोरिया झील। कांगो नदी के बारे में मैं आपको बताऊंगा अभी कि कांगो देश को इसने किस तरीके से बांटा हुआ है, तो इसको आपको याद रखना है। इसके अलावा जो दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, जिसको सहारा मरुस्थल या फिर सहारा रेगिस्तान कहा जाता है, ये भी अफ्रीका के अंदर ही स्थित है। यहाँ बहुत से वर्षावन आपको मिल जाएंगे, मैंग्रोव के दलदल आपको मिल जाएंगे। खनिज संपदा की बात करोगे तो सोना, हीरा, तांबा, यूरेनियम, ये सब प्रचुर मात्रा में अफ्रीका में मौजूद है। तो कुल मिला के भौगोलिक दृष्टि से भरा हुआ है यह महाद्वीप। जब हम इसको पढ़ेंगे तो बहुत मज़ा आने वाला है। फिलहाल आज की इस वीडियो में मैं आपको अफ्रीका के चौवन से छप्पन देश याद करवाने की कोशिश करूंगा कि उनकी स्थिति क्या है, जिससे कि आप जब उत्तर बनाने बैठेंगे, उत्तर लिखने बैठेंगे तो आपके दिमाग में रहे कि कौन सा देश कहाँ है। तो देखो, यूं तो चौवन से छप्पन देश हैं, एक साथ याद करने जाओगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, लेकिन डरने की कोई बात ही नहीं है। इसको हम अलग-अलग हिस्सों में तोड़ सकते हैं। देखिए, अफ्रीका महाद्वीप को मैं छः से सात हिस्सों में तोड़ूंगा, उसमें थोड़े-थोड़े देश आएंगे, इजीली याद हो जाएंगे। सबसे पहले ऊपर का हिस्सा देखेंगे, आपको बड़े-बड़े देश नजर आएंगे। यहाँ पे उत्तरी परत की बात करते हैं। सबसे पहले पहली परत जो है उत्तरी परत है। उत्तरी परत में आपको छह देश दिखेंगे। यहाँ से आ जाओ, इस तरफ से राइट साइड से गिनना शुरू करो। यहाँ आता है मिस्र, जिसको आप इजिप्ट भी कहते हो। इसके पास आता है लीबिया। यहाँ पे आपको छोटा सा टूनीशिया नजर आएगा। इसके पास नजर आएगा आपको अल्जीरिया, जो कि अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है, इसको याद रख लो। और इसके पास आपको नजर आएगा मोरक्को। और मोरक्को के अंदर ही आपको छोटा सा पश्चिमी सहारा भी नजर आएगा। पश्चिमी सहारा एक अलग देश है। तो मिस्र, लीबिया, ट्यूनीशिया, अल्जीरिया, मोरक्को और पश्चिमी सहारा। फिर से याद कर लो, मिस्र, लीबिया, ट्यूनीशिया, अल्जीरिया, मोरक्को और पश्चिमी सहारा। पहली लेयर खत्म, छह देश हो जाते हैं। अब बात करते हैं दूसरी परत के बारे में। दूसरी परत भी इसके जस्ट नीचे आती है, जिसमें आपके पांच देश आते हैं। सबसे पहले यहां छोड़ा था हमने, यहीं से शुरू कर देते हैं। Mauritania, Mali, Niger, Chad, Sudan. Mauritania, Mali, Niger, Chad और सूडान। तो इस तरीके से दो परतें हो जाती हैं, एक सबसे उत्तरी परत और एक दूसरी परत, जिसमें टोटल ग्यारह देश हो जाते हैं। ऊपर वाली में छह देश हैं, नीचे वाली में पांच देश हैं। यहाँ तक कोई दिक्कत है नहीं होनी चाहिए, सिंपल है भैया, ऊपर के देश आसानी से याद हो जाएंगे। फिर से याद कर लो, ऊपरी परत में है मिस्र, लीबिया, ट्यूनीशिया, अल्जीरिया, मोरक्को और पश्चिमी सहारा। और जो दूसरी परत है उसमें मॉरिटानिया, माली, नाइजर, चाड और सूडान।
अब यहाँ से हम जंप मार के सीधा चलते हैं दक्षिणी हिस्से के अंदर, क्योंकि दक्षिणी हिस्सा याद करना आसान है। भाई अफ्रीका में सबसे फेमस क्या है? साउथ अफ्रीका है, दक्षिण अफ्रीका है। सबसे नीचे वाला हिस्सा आपको नजर आ जाए, सीधा साउथ अफ्रीका लिख देना, कोई दिक्कत ही नहीं है, सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन हम लाइन से याद करते हैं। देखिए ये जो दक्षिणी हिस्सा है इसमें टोटल दस देश हैं, जिसमें से थोड़े बहुत बड़े देश हैं और थोड़े बहुत छोटे देश हैं। अगर बड़े देशों की बात की जाए तो आता है अंगोला, ये अंगोला आपको नजर आएगा। नमीबिया, इसका नाम भी सुना होगा। सबसे नीचे साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। बगल में तीन देश हैं, जाम्बिया, जिम्बाब्वे, बोत्सवाना। एक साथ याद हो जाएंगे, जाम्बिया, जिम्बाब्वे, बोत्सवाना। और यहाँ हो जाता है मोजाम्बिक। अगर आप गौर से देखोगे तो सेम सेम से शब्द हैं, जाम्बिया, जिम्बाब्वे, मोजाम्बिक, सब में ज ज ज आ रहा है, तो इजीली याद हो जाएंगे एक साथ। इधर अंगोला, नमीबिया, दक्षिण अफ्रीका तो याद रहेगा ही, और ये बोत्सवाना। यहाँ पे तीन छोटे देश भी हैं, जैसे ये छोटा सा देश नजर आएगा साउथ अफ्रीका में ही, इसको हम कहेंगे लेसोथो। बगल में आपको स्वाजीलैंड नजर आएगा और ये छोटा सा देश मालावी नजर आएगा। देखो लेसोथो और स्वाजीलैंड की जो स्थिति है वो दक्षिण अफ्रीका के अंदर ही है, दोनों ही दक्षिण अफ्रीका के अंदर हैं, अलग से देश हैं, और बाहर जो है वो मालावी है। तो इस तरीके से ये दस देश हो जाते हैं। फिर से बता देता हूँ, अंगोला, नमीबिया दक्षिण अफ्रीका, जाम्बिया, जिम्बाब्वे, बोत्सवाना, यहाँ पे बसता है मोजाम्बिक, और यहाँ पे तीन देश छोटे से लेसोथो, स्वाजीलैंड और मालावी। तो ये पूरा दक्षिणी हिस्सा हो जाता है। उत्तर में दो परत हो गई, दो लेयर हो गई, नीचे दक्षिण में एक लेयर हो जाती है। टोटल कितने देश हो गए? बाईस देश तो वैसे ही पूरे हो गए, कोई दिक्कत ही नहीं है। यहाँ तीन हिस्से तो हो गए, अब तीन हिस्से और बचते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं पूर्व की तरफ, पूर्व अफ्रीका। इसमें तकरीबन ग्यारह देश हैं। सूडान के नीचे आपको दक्षिण सूडान नजर आएगा, दक्षिण Sudan, Ethiopia, Eritrea, Uganda, Kenya, Somalia और तंजानिया, ये बड़े देश है। फिर से याद कर लो, सूडान के नीचे है दक्षिण सूडान और यहाँ पे इथोपिया और कोने में इत्रिया। नीचे है युगांडा, केनिया और सोमालिया। यहाँ पे बिल्कुल नीचे एक देश बचता है जिसको तंजानिया कहते हैं। तंजानिया काफ़ी बड़ा है, तो ये बड़े देश हो जाते हैं। बात करें छोटे देशों की तो युगांडा के पास आपको रवांडा नजर आएगा, बुरुंडी नजर आएगा और यहाँ छोटा सा देश है डिजीबोटी। तो ये छोटे देश है, रवांडा, बुरुंडी, सोमालीलैंड और डिजीबोटी। बड़े देश कौन कौन से हैं? दक्षिण सूडान, इथोपिया, इरिट्रिया, ये ऊपर हो गए, नीचे युगांडा, केनिया और सोमालिया, और सबसे नीचे तंजानिया, और छोटे देश ये चार हो जाते हैं। तो इस तरीके से पूर्वी अफ्रीका में ग्यारह देश हो जाते हैं। एक बार प्रैक्टिस करोगे तो जरूर याद हो जाएगा। दक्षिण Sudan, Ethiopia, Eritrea, Uganda, Kenya, Somalia, नीचे तंजानिया, यहाँ पे चार छोटे देश रवांडा, बुरुंडी, सोमालीलैंड, डिजीबोटी। तो ये पूर्वी अफ्रीका हो जाता है। पूर्वी अफ्रीका से चलते हैं हम मध्य अफ्रीका की तरफ, यानी कि इसी के पास में ये मध्य अफ्रीका नजर आएगा। मध्य अफ्रीका छह देशों से बना हुआ है। सबसे पहले आता है कॉन्गो। अब देखो कॉन्गो दो हिस्सों में बटा हुआ है। पहला है कॉन्गो लोकतांत्रिक गणराज्य, ये बड़ा सा देश आपको नजर आएगा।
इसके पास बहती है कॉन्गो नदी। मैंने कहा था ना कॉन्गो नदी बहती है, और कॉन्गो नदी के पास आपको नजर आएगा कॉन्गो गणराज्य। देखो दोनों में फर्क है, एक है कॉन्गो लोकतांत्रिक गणराज्य और एक है कॉन्गो गणराज्य। दोनों के बीच में कौन बह रहा है? कॉन्गो नदी बह रही है। यहाँ पे आपको मध्य अफ्रीकन गणराज्य नजर आएगा, यहाँ पे छोटा सा। ये कैमरून है, ये है गबोन, और यहाँ पे छोटा सा देश भूमध्य रेखीय गिनी नजर आएगा। इसका नाम भूमध्य रेखीय गिनी इसलिए पड़ा है कि वैसे तो इसका नाम गिनी है, लेकिन ये भूमध्य रेखा पे पड़ती है, भूमध्य रेखा यहीं से गुजरती है, इसलिए इसको भूमध्य रेखीय गिनी कहा जाएगा। छोटा सा देश है। तो कॉन्गो तो वैसे याद रह जाएंगे, दो कॉन्गो हो जाते हैं, एक है कॉन्गो लोकतांत्रिक गणराज्य और एक है कॉन्गो गणराज्य। दोनों के बीच में नदी बहती है, दोनों को अलग करती है। इसके पास मध्य अफ्रीकन गणराज्य वैसे याद रह जाएगा। यहाँ पे बस कैमरून और गबोन याद रखना है और छोटा सा गिनी याद रखना है। तो टोटल कितने हो गए? छः देश हो गए। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताता हूँ कि ये जो कॉन्गो लोकतांत्रिक गणराज्य आपको दिख रहा है, ये वाला देश, इसमें बहुत सी राजनीतिक अस्थिरता है, मतलब यहाँ की राजनीति काफ़ी अस्थिर है, लेकिन यहाँ पे खनिज संपदा बहुत ज़्यादा पाई जाती है। अब आपको पता है कि खनिज जहाँ पे ज़्यादा हो, जैसे तेल ज़्यादा हो, खनिज ज़्यादा हो, हीरे ज़्यादा हो, सोना ज़्यादा हो, तो राजनीतिक अस्थिरता आना तो बनता ही है, आप जानते हैं, इतना तो आप समझते ही हैं। तो ये मध्य अफ्रीका हो जाता है। मध्य अफ्रीका में टोटल छः देश हो जाते हैं। तो अब कौन सा हिस्सा बचता है? पश्चिमी अफ्रीका बचता है, यानी कि वेस्ट अफ्रीका। वेस्ट अफ्रीका के बारे में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे गरीब देश बहुत हैं, यहाँ की इकोनॉमी काफ़ी कमज़ोर है। यहाँ जो भारत से, पाकिस्तान से बहुत से ऐसे लोग हैं जो वर्किंग वीज़ा लेके वेस्ट अफ्रीका में जाके काम करते हैं, पैसा जमा करते हैं और फिर वापस आते हैं। आपको पता है कि बहुत से बेरोज़गार लोग यहाँ पे होते हैं, तो वो काम की तलाश में वहाँ जाते हैं। यहाँ पे तकरीबन बारह देश हैं, जिसमें से नौ बड़े हैं और जो तीन हैं वो छोटे हैं। सबसे पहले आता है नाइजीरिया, लाइन से याद हो जाएंगे। नाइजीरिया, उसके बगल में वेनिन, उसके बगल में टोगो। नाइजीरिया, बेनिन, टोगो। यहाँ पे आपको घाना नज़र आएगा। घाना के पास आपको बुर्किनो फासो नज़र आएगा। ये थोड़ा अजीब नाम है लेकिन याद हो जाएगा, बुर्किनो फासो। बुर्किनो फासो के पास आपको आइवरी कोस्ट नज़र आएगा। आइवरी कोस्ट एक पुराना नाम है, नया नाम है इसका कोत दिवार। इसको याद रख लो, कोत दिवार सवाल बन सकता है। आइवरी कोस्ट और कोत दिवार एक ही है। इसके पास में आपको लाइबेरिया नज़र आएगा, गिनी नज़र आएगा, सेनेगल नज़र आएगा। लाइबेरिया, गिनी, सेनेगल। तो ये नौ देश तो बड़े हो जाते हैं। छोटे देश कौन-कौन से हैं? सिएरा लियोन, यहाँ पे सिएरा लियोन आपको छोटा सा नज़र आएगा। गिनी बिसाऊ बहुत ही छोटा है, गिनी बिसाऊ गिनी से ही निकला है, मतलब गिनी के पास का ही छोटा सा देश है, लेकिन अलग है तो अलग देश होगा ये। और यहाँ पे ऊपर आपको गाम्बिया नज़र आएगा। तो ये तीन छोटे देश हैं, सिएरा लियोन, गिनी बिसाऊ और गाम्बिया।
तो टोटल बारह देश हो जाते हैं पश्चिमी अफ्रीका में। याद रखना, सबसे कम डेवलप्ड एरिया माना जाता है, सबसे गरीब एरिया माना जाता है। तो ये पूरी अफ्रीका की मुख्य भूमि हो जाती है, मेन लैंड हो जाती है। यहाँ पे आपके देश पूरे हो जाते हैं। अब यहाँ पे पांच और देश हैं जो कि द्वीपीय देश हैं, पानी के अंदर हैं, अलग से हैं, मेन लैंड से थोड़ा हटके हैं, वो भी आप याद रख लो। सबसे पहले इस तरफ अगर आप पश्चिम में देखोगे तो आपको केप वर्दे नजर आएगा और साथ ही कोमोरोस नजर आएगा। तो केप वर्दे और कोमोरोस याद रख सकते हो। वहीं अगर आप पूर्वी अफ्रीका की तरफ देखोगे तो इधर आपको मेडागास्कर नजर आएगा। मेडागास्कर काफ़ी बड़ा है, आप अलग से देख सकते हो इसको, ये भूमि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। यहाँ पे छोटा सा ऊपर आपको सेशेल्स नजर आएगा। सेशेल्स, सेशेल्स पूरे अफ्रीका का सबसे छोटा देश है। सबसे बड़ा देश कौन सा था? अल्जीरिया था। सबसे छोटा देश कौन सा है? सेशेल्स है। और आखिर में आपको दिखेगा यहाँ पे मॉरिशियस। इसको मॉरिशस कहते हैं, वैसे तो मॉरिशस गणराज्य, लेकिन कुछ लोग इसको मॉरिशियस भी कहते हैं। ये वही मॉरिशियस है जहाँ पे बड़े-बड़े सेलिब्रिटी जाते हैं अपनी छुट्टियाँ मनाने के लिए, और कई सेलिब्रिटी तो भाग भी जाते हैं छुप के, अगर कोई उन्होंने कुछ कांड कर दिया हो तो वो भाग भी जाते हैं ऐसी जगहों पे, क्योंकि ये द्वीपीय देश है तो कानून इनका अलग होता है, काफ़ी दूर होते हैं, तो इस वजह से इनको कोई पकड़ नहीं पाता। तो ये टोटल देश हो जाते हैं आपके चौवन से पचपन देश हो जाते हैं पूरे अफ्रीका महाद्वीप के। मुझे उम्मीद है कि आपको सभी देशों की स्थिति नज़र आ गई होगी, समझ में आ गई होगी। आपको बस ये सात हिस्से याद रखने। इससे होगा क्या कि आपको पता रहेगा कि कौन से हिस्से में कौन सा देश है, कौन सा देश मध्य अफ्रीका में आता है, कौन सा पश्चिमी अफ्रीका में आता है, कौन सा उत्तरी अफ्रीका के अंदर आता है। तो इससे आप आंसर इजीली बना लोगे। अब यहाँ पे हमारे महाद्वीप पूरे हो जाते हैं, महाद्वीपों के नक्शे पूरे हो जाते हैं। अब हम महाद्वीपों की ज्योग्राफी के बारे में, भूगोल के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित रही होगी। अगर इसके बाद भी इसके अंदर आपको दिक्कत आती है, कोई क्वेरी आती है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.